तो चलिए आइए नन्हे मुन्ने प्यारे प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल fun with physics में। तो बेटा जैसे कि आप जानते हो कि हमारा जो लेक्चर अभी जो चल रहा है, हमारी जो सीरीज अभी चल रही है, वो सीरीज चल रही है Circular Motion की, और आज का लेक्चर नंबर है चार, ठीक है। इस सीरीज का जो सबसे पहला लेक्चर था, उस लेक्चर में मैंने आप लोगों के साथ बात करी थी एंगुलर डिस्प्लेसमेंट की और एंगुलर वेलोसिटी की। लगभग लगभग एक सवा घंटे के आसपास का लेक्चर था, ठीक है। इसके बाद जो दूसरा लेक्चर था उसमें मैंने आप लोगों के साथ बात करी थी एंगुलर वेलोसिटी से रिलेटेड न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स की, ठीक है। और लगभग लगभग एक सवा घंटा का वो भी लेक्चर था जिसमें मैंने सिर्फ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम आपके साथ डिस्कस करे, बिल्कुल जीरो से लेकर और एडवांस लेवल तक के, ठीक है। इसके बाद जो तीसरा लेक्चर हमारा था उसमें हम लोगों ने बात करी थी एंगुलर एक्सेलरेशन की, बिल्कुल जीरो से हमने शुरू किया था और एडवांस लेवल तक के प्रॉब्लम हम लोगों ने उसमें डिस्कस किए थे। और याद करो उसमें मैंने आप लोगों को a is equal to V square by R का भी मैंने आपको जो प्रूफ होता है वो मैंने आपको दिया था, है ना, कि टेंजेंशियल एक्सेलरेशन में और एंगुलर एक्सेलरेशन में क्या रिलेशन होता है। AT is equal to बोलो क्या होता था, आर अल्फा, मैंने उसका प्रूफ भी आपको वहां पर दिया था और बहुत मजा आया था, याद करो, है ना। और लगभग लगभग डेढ़ घंटे का वो लेक्चर हो गया था यार, है ना। अच्छा, आज का जो लेक्चर है, आज हम लोग बात करने वाले हैं centrifugal force के बारे में, और centrifugal force से रिलेटेड जितने भी सवाल बन सकते हैं बिल्कुल जीरो से लेकर और एडवांस लेवल तक के जैसे जैसे सवाल बन सकते हैं वो सारे के सारे सवाल आज इस वीडियो में मैं कवर कर दूंगा। बोलो बात समझ आ गई? परंतु आगे बढ़ने से पहले, जैसे कि मैं हमेशा कहता हूं कि मैं चाहे कितना भी अच्छा पढ़ा दूं, मैं कुछ भी यहां पर पढ़ा करके चला जाऊं, आपको उसका कोई भी फायदा नहीं होगा अगर आप लोग खुद से सवाल अटेम्प्ट नहीं करते हो तो, ठीक है। अगर आप खुद से डीपीपी सॉल्व नहीं करोगे, खुद से वर्कशीट सॉल्व नहीं करोगे, तो कैसे मजा आएगा फिर? नहीं आएगा ना। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए आप लोगों के लिए मैंने अवेलेबल कराई है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट डीपीपी और वर्कशीट और उनके सॉल्यूशन, ठीक है, जो कि आपकी अपनी ऐप fun with physics पर अवेलेबल है। तो जाइए ऐप को डाउनलोड कीजिए, उसमें से डीपीपी को डाउनलोड कीजिए, सॉल्यूशन को डाउनलोड कीजिए और आराम से उसको अटेम्प्ट कीजिए। अगर नहीं समझ आए तो ऐप में वो सारे फीचर मौजूद हैं जिनसे आप अपने डाउट मुझसे क्लियर कर सकते हैं। आप मुझे वॉइस नोट भेज सकते हैं, आप मुझे फोटो भेज सकते हैं। तो उसको डाउनलोड कर ले, डाउनलोड करके और फिर उसको सॉल्व करने का अपने को प्रयास करना है। बोलो बात समझ आ गई? अरे पक्का? चलो आ जाओ, फालतू टाइम पास नहीं करते, आ जाओ फटाफट से शुरू करते, समय बहुत कम है, काम बहुत ज्यादा है, है ना। आ जाओ सुनो, बढ़िया पढ़ाने की जिम्मेदारी वो मेरी, अच्छे से समझाने की जिम्मेदारी वो मेरी, परंतु बढ़िया नोट्स बनाने की जिम्मेदारी वो तुम्हारी होनी चाहिए, उसमें मैं कुछ नहीं कर सकता हूं, ठीक है। चलो आ जाओ। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं किसकी? centrifugal force की बात करने वाले हैं, उससे रिलेटेड सवालों की बात करने वाले हैं। परंतु पिछले लेक्चर से कनेक्शन उठाने के लिए एक सवाल आपको पहले जैसा कराता हूं, ठीक है, बहुत मजा आएगा। देखो सवाल क्या बोला गया है, सवाल बोला गया है, देखो ध्यान से देखना भाई, क्या बोला गया कि फॉर, मेरे साथ साथ लिखना सवाल, कहीं पर चले बाद में हैंडराइटिंग समझ नहीं आए, मेरे लिए नया है ये सब ताम जाम, मुझे नहीं आता कुछ भी, ठीक है। लिखो for a particle, for a particle in a circular motion, for a particle in a circular motion of a circle, of radius r is equal to 1 meter, r is equal to 1 meter. सवाल बोला गया कि स्पीड is given as, क्या दी गई है speed? V is equal to 2 under root s, ऐसे दी गई है, v is equal to 2 under root s, ऐसा बोला गया। अब सवाल क्या बोला गया? सवाल बोला गया कि find out the angle, find out the angle between AR and A net after t is equal to 1 second. Okay, t is equal to 1 second पर कितना एंगल बनेगा AR में और A net में, आप ये बता दीजिए। चलो, अगर आप वो पिछली वाली वीडियो देख करके आए हो, अगर आपको समझ आया था तो ये सवाल आपके लिए बिल्कुल टाइम पास सवाल है। मैं एक बार आपको फिर पढ़ करके सुना देता हूं कि for a particle in a circular motion of a circle of radius 1 metre, एक पार्टिकल है वो एक circular motion में घूम रहा है, सर्कल की रेडियस आपको दे रखी है 1 मीटर, 1 मीटर का सर्कल की आपको रेडियस दे रखी है, ये रही, ठीक है, 1 मीटर की रेडियस आपको दे रखी है। और क्या बोल रखा है कि उसके स्पीड में और डिस्टेंस में जो रिलेशन है वो आपको दे रखा है, v is equal to 2 under root s। बोल, बात समझ आ गई। अब सवाल क्या बोल रहा है कि find out the angle between AR and A net at t is equal to 1 second, ये सवाल है। चलो मैं तो कहता हूं वीडियो को बिल्कुल बड़े ढंग से यहां स्टॉप कर दो, उसके बाद एक बार खुद से करने का ट्राई करो। जब खुद से करोगे ना तब सीखोगे, और जब सीखोगे तो मजा आएगा, बिना सीखे मजा नहीं आता है। बोलो पक्की बात एकदम, चलो करो। मैं तो बेटा यहाँ बैठने आया हूं, तुम करो, मैं तो तुमसे करवाने आया हूं, मेरे को कुछ नहीं आता है, तुम करो। जाने नहीं देंगे तुझे, जाने नहीं देंगे तुझे। हाँ चलो करा तुमने, अरे पक्का सोच ले। अब मेरी बात सुन, देखो बेटा, जैसे कि मैं आपको पहले भी मैं आपको सिखा चुका हूं क्या कि बेटा जब कोई पार्टिकल किसी Circular Motion में होता है ना, तो उसके दो तरह के एक्सेलरेशन होते हैं। कितने तरह के एक्सेलरेशन होते हैं उसके? दो तरह के एक्सेलरेशन होते हैं। एक तो होता है उसका रेडियल एक्सेलरेशन, एक होता है उसका टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, है ना। जो रेडियल एक्सेलरेशन होता है बेटा वो पार्टिकल को सर्कल में मेंटेन करके रखता है, है ना, वो ऐसे पार्टिकल को सर्कल में मेंटेन करके रखता है। और जो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होता है वो पार्टिकल की स्पीड को चेंज करने का प्रयास करता है। एआर तो हमेशा होना चाहिए, एटी हो भी सकता है और नहीं भी। अच्छा, ये जो एआर मैंने बोला ना हमेशा होना चाहिए, इसमें एक आधे एग्जम्पशन भी होते हैं, मैं आपको बताऊंगा आज।
कि एक आधे एग्जाम्पशंस कैसे कैसे आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। अब मेरी बात सुनो बेटा, ये जो ए आर और ए टी का ये जो नेट है ना, यहाँ पर देखो इस तरह से इनका जो रिजल्टेंट है ना, ये रिजल्टेंट, इसके बारे में मैं कंसर्न हूं। देखो ये ये होता है पार्टिकल का नेट एक्सेलरेशन। और आपसे सवाल क्या पूछा गया है कि इस ए नेट में और इस ए आर में जो एंगल है अपने को वो बताना है। बोलो बात समझ आ गई? अब देख मेरी बात सुन, देख तेरे को एक बढ़िया बात बताता हूं, ध्यान सुनना भाई। देख अगर बेटा ये एटी है, अगर ये एटी है, ये एटी है, तो ये भी क्या हो गया, एटी हो गया, है ना, ये भी क्या हो गया, एटी हो गया। बोला सर सही है सर। और ये क्या था, ये तो ए आर था। तो देखो इस राइट एंगल ट्रायंगल में आप अगर बहुत ध्यान से देखें तो आपको ये बात नजर आएगी कि बेटा जो टेन थीटा है ना, tan theta is equal to A T by A R, tan theta is equal to A T by A R. तो जो थीटा की जो वैल्यू आ गई है वो आ गई है कितनी, टेन इनवर्स और ए टी और बाय ए आर, है ना। तो अगर अपने को थीटा निकालना है तो बेसिकली अपने को पहले एटी और एआर पता होना चाहिए, उसी के बाद अपन काम कर पाएंगे, और नहीं तो काम नहीं कर पाएंगे, आंसर नहीं निकाल पाएंगे, है ना। अब मेरी बात सुनो, तो एटी और एआर कैसे निकाले जाए भाई? भाई तो गड़बड़ हो गई, है ना। देख मैं बताता हूं तेरे को, कोई गड़बड़ नहीं हुई है। यहां सुनो बेटा, ये जो अपने को क्या दिया गया है, क्या दिया गया है, देखो सुनो, ये v is equal to two under root s दिया गया है ना। सुनिए, तो v is equal to, आप बहुत ध्यान से देखिए, टू अंडर रूट एस। तो यहां से मैं एटी तो निकाल ही सकता हूं। आप याद करो एक्सेलरेशन की जो एक डेफिनेशन होती है वो होती है dv by dt, बोलो होती है ना। परंतु एक डेफिनेशन ये भी तो होती है v dv by ds। अब ये कैसे आती है, ये दो तीन वीडियो में मैंने बार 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 बताया है। अपन क्या करें, अपन इसको ds से कर दें मल्टीप्लाई और ds से कर दें डिवाइड, तो क्या आ जाएगा, देखो ये बन जाएगा v dv by ds, है ना। ये बन गया v, dv पहले से था, ds पहले से था, है ना। तो यहां से जो एक्सेलरेशन आएगा हमारे पास वो हो जाएगा टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। क्या हो जाएगा वो, v और dv और डिवाइडेड बाय ds, है ना। चलो आ जाओ, तो वैल्यू पुट करो, देखो v की वैल्यू तो डायरेक्ट पुट कर दो, कितनी आ गई, टू अंडर रूट एस आ गई। अरे बोलो आ गई कि नहीं आ गई, है ना। अच्छा सुनो, और dv by ds कितना आ जाएगा, देखो टू तो एज it is रह जाएगा, है ना, और रूट एस का डिफरेंशिएशन बोलो कितना आएगा, ये आएगा one by two root s, कितना आ जाएगा, one by two root s, है ना। ध्यान से देखो तो टू जो है वो टू को मार देगा और रूट एस जो है वो भी रूट एस को मार देगा। बोलो बात समझ आ गई। मैंने क्या करा, पहले मैंने v की वैल्यू पुट करी, v की वैल्यू क्या थी, ये थी टू रूट एस, है ना, और फिर dv by ds, उसमें टू तो एज it is रह गया और रूट एस का differentiation one by two root s, और फिर एस का ऊपर वन भी आता है तो मैंने उसे लिखा नहीं, है ना। चलो आ जाओ, तो जो एटी की जो वैल्यू है ना बेटा, एटी की वैल्यू देखो कितनी आ गई, ये आ गई टू और मीटर और पर सेकेंड स्क्वायर, ये आ गई एटी की वैल्यू, ये आ गई एटी की वैल्यू बोलो आया कि नहीं आया? अरे पक्का, इसमें कोई खास बात तो नहीं है ना। अच्छा अब मेरी बात सुनो, यहां आ जाओ। दो बेटा जो एटी होता है ना, एटी वो तो बेसिकली आर अल्फा के भी बराबर होता है। वो तो किसके बराबर होता है? आर अल्फा के बराबर होता है। और जो आर की वैल्यू है वो तो सवाल में हमको दी गई है, वो कितनी है? वन मीटर है। तो बेसिकली यही एटी किसके भी बराबर है? अल्फा के भी बराबर है। किसके बराबर है? अल्फा के भी बराबर है। अब एक बार मैं जरा थोड़ा सा साइड में हो जाता हूं, मुझे इसको ना थोड़ा सा सरकाना होगा। आप पहले एक बार इसका अच्छा सा स्क्रीनशॉट लो सवाल का, ठीक है, उसके बाद मैं आगे बढ़ाऊंगा, ठीक है। लो आ जाओ, मैं साइड में आ गया हूं। ले लिया आपने स्क्रीनशॉट ले लिया एक बार इसका, ताकि मैं इसको थोड़ा सा ऊपर सरका सकूं। चलो देखो अब जरा एक बार, तो मैंने क्या देखा, मैंने ये देखा कि यार एटी की जो वैल्यू है वो मेरे पास आ चुकी। कितनी आ चुकी एटी की वैल्यू? देखो एटी की वैल्यू आई थी दो, है ना। एटी की वैल्यू कितनी आई थी? दो आई थी। बच्चा बोला सही है सर, बात समझ आ गई, है ना। और एटी जो है वो अल्फा के भी बराबर है, है ना। तो अल्फा की भी वैल्यू कितनी आ गई? अल्फा की भी वैल्यू आ गई दो। कितनी आ गई? दो, है ना। वैसे तो अल्फा क्या होता है? रेडियन पर सेकंड स्क्वायर होता है, तो मुझे यहां लिख देना चाहिए रेडियन और पर सेकंड स्क्वायर, है ना। बेटा अल्फा जो होता है वो तो d omega by D T के भी बराबर होता है, तो इसका मतलब कि d omega by D T दो के बराबर आ गया, है ना। आप ध्यान से देखिए तो जो डी ओमेगा आया वो आ गया टू डी टी। अरे कितना आ गया? Two D T. अब अगर मैं इसे इंटीग्रेट कर दूं, आप बहुत ध्यान से देखो, समय शून्य पर अगर कुछ नहीं रखा तो मैं कह दूंगा मान लो रफ्तार जीरो थी, और समय t is equal to one second पर मुझे सब कुछ बताना है ना, तो वन सेकंड पर पहले मैं ओमेगा निकाल देता हूं कितना है। तो देखो ये आ गया डी ओमेगा का इंटीग्रेशन ओमेगा आ गया, टू बाहर आ गया, और dt का इंटीग्रेशन t आ गया, और जीरो से और एक की लिमिट लग गई। आप बहुत ध्यान से देखें तो ओमेगा इज इक्वल टू भी कितना आ गया, ये आ गया टू और साथ में रेडियन और पर सेकंड, ये आ गया आपका ओमेगा। अब ए आर निकालना मेरे लिए कौन सी बड़ी बात है, ए आर मुझे पता है कितना होता है, आर ओमेगा स्क्वायर। पर ये सब आपको तब पता लगेगा जब पिछले वाली वीडियो देख करके आओगे, नहीं तो क्या घंटा समझ आएगा, है ना। आ जाओ यहां आ जाओ। तो देखो ए आर कितना आया, ये ध्यान से देखो, आर की जगह तो वन आया और साथ में ओमेगा का स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर, तो जो ए आर आ गया वो कितना आ गया, वो आ गया चार मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये ए आर आ गया। क्या मैं समझू तुम्हें कहानी समझ आई है या तुम्हारे प्राण निकल गए? आ रहा है ना तुम्हें? अब ध्यान से देखो तो थीटा कितना आया, देखो आ गया थीटा, आंसर आ गया। थीटा क्या होता है, ये होता है टेन इनवर्स और साथ में एटी बाय ए आर। चलो अब एटी की वैल्यू पुट करवाओ और ए आर की वैल्यू पुट करवाओ और बस वही आंसर हो जाएगा, है ना। एटी देखो, एटी कितना है, कितना है, कितना है, ये रहा दो है, और ए आर कितना है, ये रहा चार है। बोलो कहानी समझ आई? अरे पक्का। तो आप बहुत ध्यान से देखें बेटा, तो जो थीटा की जो वैल्यू आ गई वो आ गई टेन इनवर्स और साथ में कितना आ गया, वन बाय टू आ गया। बस ये कहानी हो गई, है ना। बस शर्त मैंने कैलकुलेशन बिल्कुल सही करी हो, कैलकुलेशन का अगर आपने ध्यान रखा था ना तो आंसर बिल्कुल सही है।
बोलो बात समझ आई? अरे पक्का? अब मैं नई नई बातें करूंगा आपके साथ एकदम। बोलो कहानी समझ आई है? 110%। चलो आ जाओ, बढ़िया से इसका एकदम अच्छा सा स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद फिर मैं चर्चा को और आगे बढ़ाऊंगा भाई। चलो भाई, नोट किया तुमने? अरे पक्का ले लिया स्क्रीनशॉट अच्छे से, है ना? चलो आ जाओ और बढ़िया बात करते हैं। देखो अच्छा लगेगा तुमको, मजा आ जाएगा। देखो तो बेटा आज हम लोग थोड़ी सी बात करने वाले हैं अब थोड़ी सी centrifugal force के बारे में, है ना? बहुत मजा आएगा आपको, है ना? देख सुन, तो बात कर रहे हैं किसके बारे में? Centrifugal force. ओके, यहां लिख देता हूं मैं पहले बढ़िया बढ़िया सा। आ जाओ, एक मिनट का समय देते हैं इसे, आ जाओ। centrifugal force है ना, centrifugal force, ठीक है जी। centrifugal force की बात करेंगे अपन, है ना? देखो ये होने वाला है आज का अपना पॉइंट ऑफ डिस्कशन। लो जी, ठीक है जी। अब मेरी बात सुनो, देखो अच्छी अच्छी हैंडराइटिंग में लिखा है ना मैंने, मैंने नहीं लिखा, मतलब इसने लिखा है, आप समझ जाना, ठीक है। चलो आ जाओ। तो आज बात करने वाले किसकी? centrifugal force की बात करने वाले। बेटा आप लोगों ने एक बात नोटिस करी है कि जैसे क्या होता है, आप लोग कभी बस में बैठे हो क्या? और जब बस कभी अगर ऐसे, अगर इस तरफ अगर राउंड मारती है, अगर बस कभी ऐसे घूमती है तो आप अचानक से ऐसे ओए ऐसे हो जाते हो, है कि नहीं? और बस अगर ऐसे घूमती है तो आप अपनी सीट पर बैठे बैठे ऐसे ओए ऐसे हो जाते हो। बोलो बात समझ आई? अरे पक्का? या सुनो, कभी एक पत्थर को लेकर के आप एक रस्सी से बांध दो, और जैसे ही आप पत्थर को रस्सी से बांध देंगे और फिर आप जब उसे ऐसे घुमाएंगे ऐसे घुमाएंगे, तो आप बहुत ध्यान से देखो तो जो पत्थर है जब अपने टॉप मोस्ट पॉइंट पर भी होता है तभी भी वो नीचे नहीं गिरता, तभी भी वो नीचे नहीं गिरता। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर एक बाहर की तरफ एक फोर्स होता है, उसे कहते हैं centrifugal force. बेटा जो centrifugal force होता है ना, वो सेंट्रीपिटल फोर्स का सूडो फोर्स होता है, सेंट्रीपिटल फोर्स का सूडो फोर्स होता है। एक एक बात डिटेल में बताऊंगा मैं, तो टेंशन मतलब बिल्कुल एकदम, है ना। सुनो मेरी बात, क्या मैं बोला? मैं ये बोला, क्या बोला? सुनना जरा ध्यान से, मैं क्या बोला, देख ध्यान से देख। It is a pseudo force, it is a pseudo force of centripetal force. Okay, centripetal force का सूडो फोर्स होता है ये। क्या होता है? सेंट्रीपिटल फोर्स का सूडो फोर्स। मेरी थोड़ी हैंडराइटिंग ज्यादा अच्छी नहीं है तो आप समझना, इसलिए मैं चार चार बार बोल देता हूं ताकि आपको दिक्कत नहीं आए, ठीक है। क्या बोला मैं? मैं बोला कि it is a pseudo force of the centripetal force. Sir ये क्या मतलब हुआ, मैं बताता हूं आपको, बहुत ध्यान से देखो। तो बेटा इससे जो पिछली वाली वीडियो में मैंने आपके साथ बात करी थी ना रेडियल एक्सेलरेशन की, अरे बोलो करी थी कि नहीं करी थी, है ना। तो जो रेडियल एक्सेलरेशन होता है मैंने आपको खुद बताया था, वो कैसा लगता है बताओ? वो गोले के सेंटर की तरफ लगता है। कहां लगता है? गोले के सेंटर की तरफ। सर ये क्या मतलब हुआ, देख बताता हूं, ध्यान से देख।
देखो बेटा, तो अगर मैं कहूं कि मान लो जो पार्टिकल है वो पार्टिकल मैंने बोला हाल फिलहाल यहां पर मौजूद है, तो मुझे पता है कि इस पार्टिकल पर एक सेंटर की तरफ एक फोर्स लगता है अंदर, जिसे मैंने रेडियल फोर्स बोला था। क्या बोला था? रेडियल फोर्स या रेडियल एक्सेलरेशन बोला था। जहां पर रेडियल एक्सेलरेशन है वहीं क्या होगा? रेडियल फोर्स भी होगा। बोला हाँ सर, बात तो समझ आई। बेटा ये जो अंदर की तरफ वाला जो फोर्स होता है, है ना, ये जो अंदर की तरफ वाला जो फोर्स होता है जिसे मैं रेडियल फोर्स भी बोलता हूं ना, इसी रेडियल फोर्स को कहा जाता है सेंट्रीपीटल फोर्स। क्या बोला जाता है? Centripetal force. तो अगर मैं ये कहूं कि मान लो पार्टिकल का जो मास है वो m है, पार्टिकल का जो मास है वो m है, तो बेटा ये जो अंदर की तरफ जो फोर्स लग रहा होगा ना, अंदर की तरफ जो फोर्स लग रहा होगा, देखो पहले मैं आपके साथ सेंट्रीपीटल फोर्स की बात कर रहा हूं ताकि ताकि आपको मैं centrifugal force आराम से बता पाऊं, है ना। सुनो, तो जो सेंट्रीपीटल फोर्स है वो किसके बराबर है? बॉडी का मास और इनटू वो जो अंदर वाला जो रेडियल एक्सेलरेशन है। बोलो है क्या नहीं है, है ना। अच्छा जी सुनो मेरी बात, तो वो जो रेडियल एक्सेलरेशन है हमें पता है कि वो किसके बराबर है, वो तो आर ओमेगा स्क्वायर के बराबर है। किसके बराबर है? आर ओमेगा स्क्वायर के बराबर है। तो यहां से पुट कर दो, तो बेटा जो सेंट्रीपीटल फोर्स आ गया वो कितना आया, देखो सेंट्रीपीटल फोर्स आया, देखो m और साथ में ओमेगा स्क्वायर और साथ में r, ये हो गया हमारा सेंट्रीपीटल फोर्स। बोल बात समझ आ गई। अच्छा इसके अलावा हम एक बात और भी जानते हैं, क्या जानते हैं हम लोग? हम लोग ये बात जानते हैं कि ध्यान से देखो, omega is equal to v perpendicular by r. ये v perpendicular कौन सी वेलोसिटी होती है? ये वो वेलोसिटी होती है जो r के परपेंडिकुलर होती है, है ना। तो अगर मैं कहूं कि मान लो पार्टिकल अगर ऐसे मूव कर रहा है v velocity से, तो ये जो v perpendicular है बेसिकली ये वेलोसिटी है, है ना, जो r के परपेंडिकुलर है। तो बेटा आप बहुत ध्यान से देखें, अगर ओमेगा की जगह पर अगर मैं ये पुट कर दूं, तो अच्छा v perpendicular तो यहां पर कितना है, v ही है, तो ओमेगा is equal to कितना आ गया, v by are आ गया। तो बेटा जो ए आर आया, ए आर देखो ए आर कितना आ गया, ये आ गया आर और साथ में we square और डिवाइडेड बाय are square, तो आर ने आर को मार दिया, तो जो ए आर है ना बेटा वो वी स्क्वायर बाय are के भी बराबर होता है। किसके बराबर होता है? वी स्क्वायर बाय are के भी बराबर होता है। तो उस समय ये जो सेंट्रीपेटल फोर्स है इसकी एक नई फॉर्म हो जाएगी। क्या हो जाएगी? देखो ध्यान से देखो, सेंट्रीपीटल फोर्स, ध्यान से देखेंगे भाई, ये हो जाएगा m into centripetal acceleration, जो कि किसके बराबर है, वी स्क्वायर बाय are के बराबर है। बोलो कहानी समझ आई कि नहीं आई? अरे पक्का, अरे सोच ले, है ना, बहुत बढ़िया साहब। तो सेंट्रीपिटल फोर्स आज के बाद मुझे याद रखना है कि या तो वो m v square by r होता है और या फिर वो कितना होता है, एम ओमेगा स्क्वायर आर होता है। अगर आपसे ओमेगा की टर्म में कैलकुलेट करवाए तो आप लोग इसका इस्तेमाल करेंगे, एम ओमेगा स्क्वायर आर का इस्तेमाल करेंगे। और अगर आपसे अगर वी की टर्म में कैलकुलेट करवाए तो आप m v square by r का इस्तेमाल करेंगे। बोलो बात समझ आ गई, किसका इस्तेमाल करेंगे, m v square by r का इस्तेमाल करेंगे। पर सर आपने हेडिंग बना रखी centrifugal force की, पढ़ा रहे सेंट्रीपिटल फोर्स, ये क्या मतलब होता है अब बताता हूं मैं आपको, है ना। आपको सेंट्रीपिटल समझ आया ना, पक्का एकदम। और क्या होती है डायरेक्शन? इसकी डायरेक्शन होती है रेडियली इनवर्ड, ये सेंटर की तरफ लगता है। बोलो बात समझ आ गई? अब सर कैसे समझें इस बात को, मैं समझाता हूं। देखो पहले तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो पहले बढ़िया ढंग से। देखो पहले मैंने आपको ये पढ़ाया, मैंने क्या बोला, it is the pseudo force of centripetal force. तो सेंट्रीपिटल फोर्स पहले मैंने आपको पढ़ाया कि सेंट्रीपिटल फोर्स होता क्या है, ताकि मैं आपको सेंट्रीफ्यूगल समझा पाऊं, ठीक है। चलो स्क्रीनशॉट लो बढ़िया ढंग से। अरे ले लिया, अरे पक्का। चलो अब देखो तो बेटा मैंने क्या जाना, मैंने ये जाना कि जो सेंट्रीपिटल जो फोर्स होता है वो लगता है गोले के सेंटर से अंदर की तरफ। कैसे लगता है? गोले के सेंटर से अंदर की तरफ। बोलो बात समझ आई? अरे पक्का। पर बेटा जानते हो ये जो सेंट्रीपिटल फोर्स है ना, इससे क्या यार मतलब फील नहीं आती। सवालों को जब आप करोगे ना तो आपको सवाल करने में उतनी फील नहीं आएगी। तो वो फील लाने के लिए जो सारे के सारे सवाल है वो मैं किससे कराता हूं, मैं centrifugal force से कराया करता हूं, जिससे बच्चे को एक फील आ जाए। क्या आ जाए? फील आ जाए। बोल बात समझ आ गई एकदम पक्का। अब मेरी बात सुनो, अगर तुम वो जो लॉज ऑफ मोशन वाली वीडियो है जो उसे तुम देख करके आ रखे हो प्लेलिस्ट को, तो बेटा वहां पर मैंने आपके साथ बात करी थी सूडो फोर्स की। किसकी बात करी थी? सूडो फोर्स की बात करी थी। और सूडो फोर्स मैंने आपको दो तीन पॉइंट लिखवाए थे। क्या क्या लिखवाए थे कि बेटा जो सूडो फोर्स होता है that is equal to force is equal to body का मास और multiplied by the acceleration of the system, multiplied by the acceleration of the system. और ये इसकी डायरेक्शन क्या होती है? इसकी जो डायरेक्शन होती है वो होती है एक्सेलरेशन ऑफ सिस्टम के बिल्कुल अपोजिट, ठीक है। मैं सब बातें लिख देता हूं ताकि आपको दिक्कत नहीं आए, ठीक है। सुनो मेरी बात, सूडो फोर्स, सूडो फोर्स है ना, याद करो सूडो फोर्स के बारे में क्या क्या बोला था मैंने। मैंने बोला था कि जो सूडो फोर्स होता है, देखो साला नाम से ही नकली है, सूडो का मतलब होता है नकली, और नाम में भी नकली है साला, बोल रहे हैं सूडो फोर्स और स्टार्ट हो रहा है पी से, है ना। देखो सूडो फोर्स किसके बराबर होता था? Mass of the body multiplied by the acceleration of the system, multiplied by the acceleration of the system. परंतु इसकी जो डायरेक्शन होती थी वो होती थी एक्सेलरेशन ऑफ सिस्टम के बिल्कुल अपोजिट। बोलो बात समझ आ गई? तो दो तीन बातें जो अपने को याद होनी चाहिए, वो क्या याद होनी चाहिए कि इसका जो मैग्नीट्यूड है, है ना, फोर्स है तो दो बातें हैं, एक तो मैग्नीट्यूड है और एक इसका डायरेक्शन है। तो जो मैग्नीट्यूड है इसका मैग्नीट्यूड पार्ट वो क्या आ जाएगा बोलो? वो आ जाएगा F is equal to M body और एक्सेलरेशन किसका? एक्सेलरेशन सिस्टम का। बोलो बात समझ आ गई? तो ये तो हो गया इसका मैग्नीट्यूड, ये तो हो गया इसका मैग्नीट्यूड। और इसकी डायरेक्शन, बोले इसकी जो डायरेक्शन है opposite, opposite to the direction of acceleration of system.
बोलो बात समझ आ गई? अरे पक्का, ये सूडो फोर्स की बात थी। अब मैं इसे सेंट्रीपीटल और सेंट्रीफ्यूगल से आपस में जोड़ता हूं। बोलो आपको इतनी कहानी समझ आई कि नहीं आई? फॉर एग्जाम्पल आप याद करो, मैंने आपको बहुत सारे सवाल भी वहां पर कराए थे। अगर मैं आपको ये कह दूं कि ये धरती माता है, इसके ऊपर यहां पर कोई ट्रक चल रहा है, याद करो सन्नाटों, देखो अगर मैं आपको कहूं कि कोई ट्रक चल रहा है यहां पर इस तरह से, और अगर मैं आपको ये कहूं कि यहां पर अपने पास एक ठो डब्बा रखा हुआ है, एक डब्बा रखा हुआ है, इस डब्बे का जो वजन है वो है दो किलो। ये जो सिस्टम है ये आगे एक्सेलरेट कर रहा है दस मीटर पर सेकंड स्क्वायर के एक्सेलरेशन से। ये ट्रक का एक्सेलरेशन है। किसका एक्सेलरेशन है? ट्रक का एक्सेलरेशन है। तो आपको एक बात लॉजिकली नजर आ जाएगी, क्या नजर आएगी कि अगर ये जो ट्रक है अगर आगे एक्सेलरेट कर रहा है तो इस पर फोर्स कहां लगेगा? पीछे। आप याद करो जैसे वो जो बस वाला होता है ना, वो अचानक से जब आगे बढ़ता है तो हम अचानक से पीछे ऐसे हो जाते हैं, ओए, और जैसे वो ब्रेक मारता है तो हम अचानक से ढुपाक साला आगे लाके लगते हैं उसमें, है ना, दांत भी टूट जाते हैं कईयों के तो उसमें। बोल बात समझ आएगी नहीं? तो जैसे एक्सेलरेशन ऑफ सिस्टम होता है, बिल्कुल जो सूडो फोर्स होता है बिल्कुल उसके अपोजिट डायरेक्शन में लगता है। बोल बात समझ आई? अरे पक्का है ना। और जैसे बस ऐसे मुड़ती है हम लोग ऐसे हो जाते हैं, है ना, बस ऐसे मुड़ती है हम ऐसे हो जाते हैं। बोलो हो जाते हैं कि नहीं हो जाते? एकदम पक्का सोच ले। चलो आ जाओ। तो अगर बोले कि भाई इसके ऊपर फोर्स बताओ, तो इसके ऊपर जो सूडो फोर्स है वो लगेगा पीछे। कहां लगेगा? पीछे लगेगा, है कि नहीं? तो जो सूडो फोर्स आएगा वो कितना आएगा, ध्यान से देखो भाई, बॉडी का mass multiplied by the acceleration of the system. तो जो सूडो फोर्स आया वो कितना आ गया? सूडो नेट बोलो कितना आ गया? वो आ गया बीस न्यूटन। कितना आ गया? बीस न्यूटन आ गया। बोल बात समझ आई? एक मिनट, कितनी आ गई? अबे बीस न्यूटन। ओके चलो जी, बोलो कहानी समझ आई तुमका हंड्रेड परसेंट? अब जोड़ दूं सूडो सेंट्रीपिटल सेंट्रीफ्यूगल को, समझ जाओगे। चलो बढ़िया सा स्क्रीनशॉट ले लो। सर ने ये भी पढ़ाया था, एनएलएमबी सर ने पढ़ाया इसी में थोड़ा सा, ताकि हमारी छोटी बुद्धि में बात समझ आ जाए। बोलो ले लिया स्क्रीनशॉट, आगे बढ़ूं? चलो अब देख बेटा, अब आ जाओ वापस। कोई जल्दी नहीं मेरे को भाई साहब, मैं सिखाने आया हूं यहाँ पे, हीरोगिरी नहीं करने आया हूं, तेरे को आना चाहिए बस। ले धन्ना रे धन्ना रे धन्ना रे नाना रे, बरसो रे मेघा मेघा बरसो रे मेघा मेघा, बरसो रे मेघा बरसो। देखो बेटा, देख बेटा सुन, तो क्या मैंने बोला? मैंने बोला कि भाई जो पार्टिकल है उसके ऊपर M मास का अगर पार्टिकल है, वो कितने मास का पार्टिकल है, अगर m मास का पार्टिकल है, अगर वो r radius के गोले में अगर इस तरह से v रफ्तार से अगर वो घूम रहा हो, तो हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि यार इसके ऊपर ना अंदर की तरफ एक फोर्स लगता है जिसे क्या बोला गया, सेंट्रीपिटल फोर्स बोला गया। क्या बोला गया, सेंट्रीपिटल फोर्स बोला गया। और अंदर की तरफ जो एक्सेलरेशन लगता है उसे कहते हैं सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, जो कि किसके बराबर है, we square by are के बराबर है। या अगर अपने को ओमेगा दी हुई होती तो ओमेगा स्क्वायर are के बराबर होता। तो अब मैंने क्या बोला कि बेटा फील लाने के लिए, किस क्या लाने के लिए, फील लाने के लिए मैंने बोला कि हम ना सेंट्रीपिटल फोर्स की बात ही नहीं करेंगे, हम बात करेंगे centrifugal force की। किसकी बात करेंगे, centrifugal force की। और हम आज के बाद क्या याद रखेंगे, हम ये बात याद रखेंगे, ध्यान सुनना भाई, मैं हिंदी में लिख रहा हूं, पता नहीं मैं कितना अच्छा लिख पाऊंगा, है ना, तो आप लोग मेरे साथ साथ लिख लेना, मैं बोलूंगा चार बातें और आप मेरे साथ साथ लिख लेना। क्या लिखोगे, ये लिखना क्या कि जब कोई पार्टिकल, जब कोई पार्टिकल किसी गोले में घूम रहा होता है तो उस पर गोले के सेंटर से बाहर, गोले के सेंटर से बाहर की तरफ एक फोर्स लगता है, एक फोर्स लगता है जिसे centrifugal force कहते हैं, centrifugal force कहते हैं, जो F is equal to M V square by R के बराबर होता है, या F is equal to M omega square R के बराबर होता है।
चलो आप लोगों ने मेरे साथ साथ लिख दिया। क्या लिखा कि जब कोई पार्टिकल किसी गोले में घूम रहा होता है, सर्कल में घूम रहा होता है, तो उस पर सेंटर से बाहर की तरफ एक फोर्स लगता है जिसे centrifugal force कहते हैं, और ये mv square by are के बराबर या m omega square are के बराबर होता है। लिख दिया तुमने। अब आ जाओ यहां देखो, इस गोले के अंदर देखो। अब आप सर गोला कहां है, तो आधा गोला है, अभी आ जाएगा, don't worry, प्रकट हो जाएगा यहां पर जादू से, है ना। देखो बेटा सुनो, क्या मैं बोला, मैं बोला कि आज के बाद ना तू इसकी बात ही मत कर, तू ये जो सेंट्रीपिटल फोर्स है तो इसकी बात ही मत कर, तू तो सिर्फ इतना सा याद कर कि जब कोई पार्टिकल किसी गोले में घूमता है तो उस पर गोले के सेंटर से बाहर की तरफ एक फोर्स लगता है जिसे centrifugal force कहते हैं। किसकी बात करते हैं? centrifugal force की। तो क्या कहते हैं उसे? centrifugal force कहते हैं, जो कि mv square by are के बराबर होता है। या फिर, अरे बोलो, या फिर एक बात और बताई, क्या बताई कि m omega square are के बराबर होता है। बोलो समझ आ गया आपको? तो सिर्फ आज के बाद ये लाइन लिखनी है। अगर आपको ये लाइन याद रह गई तो आपके सारे सवाल बनेंगे, एक सवाल भी नहीं अटकेगा, 110% सारे सवाल बनेंगे। सिर्फ इतनी सी बात याद होनी चाहिए, क्या कि जब कोई पार्टिकल किसी गोले में घूम रहा होता है तो उस पर गोले के सेंटर से बाहर की तरफ एक फोर्स लगता है जिसे centrifugal force कहते हैं, जो कि mv square by are के बराबर या m omega square are के बराबर होता है। बस बात खत्म। बोलो बात समझ आई कि नहीं आई? क्या इतनी कहानी समझ आ गई? अब सुन, अगर वो पार्टिकल m मास का यहां पर होता, आर रेडियस के गोले में घूम रहा होता v velocity से, तो उस पर गोले के सेंटर से बाहर की तरफ एक फोर्स लगता जिसे हम mv square by are या फिर m omega square are कुछ भी कह सकते हैं। अगर ओमेगा दिया होता तो ओमेगा की टर्म में बात कर लेते, अगर v दिया होता तो v के टर्म में एक बात कर लेते। अब यहां सुनो, पार्टिकल अगर यहां पर होता, अगर वो r radius के गोले में v रफ्तार से घूम रहा होता तो उस पार्टिकल पर गोले के सेंटर से बाहर की तरफ एक फोर्स लगता जिसे या तो mv square by are कह देते या m omega square are कह देते। और सुन लो, किसी जनरल जगह पे सुन लो, बच्चा बोले जनरल जगह पे तो बताया नहीं, ले जनरल जगह पे सुन। तो अगर कोई पार्टिकल किसी आर रेडियस के गोले में, है ना, एम मास का पार्टिकल है, इस तरह से घूम रहा है, तो उस पर गोले के सेंटर से बाहर की तरफ एक फोर्स लग जाता जिसे हम लोग क्या कह देते, M V square by R कह देते। बोलो कहानी समझ आ गई? अरे पक्का सोच ले। तो ये बात थी, ये था इसका थ्योरेटिकल पार्ट। अगर आपको ये समझ आ गया तो अब आप सारे के सारे न्यूमेरिकल बनाने के लिए तैयार हो, बशर्ते आपको पिछला पुराना सारा आता हो, आपको फोर्स कैसे लिखते हैं आपको पता हो, फ्रिक्शन फोर्स आता हो आपको, फ्री बॉडी डायग्राम बनाने आते हो आपको, है ना। और जो मैंने पिछले लेक्चर में जो बात करी थी एंगुलर एक्सेलरेशन और एंगुलर वेलोसिटी की, आपको वो आते हो, तो आप इस समय सारे के सारे सवाल बनाने के लिए हंड्रेड एंड टेन परसेंट तैयार हो आप। बोल बात समझ आ गई? अगर लगे कि किसी पोर्शन में थोड़ी सी दिक्कत है, कोई लेक्चर थोड़ा वीक रह रखा है, तो नीचे मैंने सारे लिंक दिए हुए हैं बिल्कुल बड़े ढंग से। ऐप का भी लिंक नीचे है जहां से आप डीपी वर्कशॉप वर्कशीट आप डाउनलोड कर लोगे आप, है ना। और इसके अलावा जो सारे पुराने लेक्चर हैं उनका भी लिंक सारा नीचे दिया गया है बिल्कुल एकदम। आप आओ और बड़े ढंग से कायदे से आप पढ़ाई करो, लेक्चर से बिल्कुल सीरीज से मैं पढ़ा रहा हूँ, सीरीज से आप पढ़ो, मजा आ जाएगा। छोड़ूंगा नहीं कुछ भी, तो टेंशन मत ले। ऐसा मत समझना कि फ्री लेक्चर है तो आधा कंटेंट देगा आधा नहीं देगा, पूरा दूंगा भाई साहब, हंड्रेड परसेंट दूंगा। तो जाकर के पुरानी सारी प्लेलिस्ट उठा करके देख ले, काइनेमेटिक्स की उठा करके देख ले, तीस लेक्चर हैं काइनेमेटिक्स के भाई साहब, कोई एक घंटे का है, कोई डेढ़ घंटे का है, कोई दो घंटे का भी है, कोई आधे घंटे का भी है, है कि नहीं। तीस लेक्चर हैं बिल्कुल जीरो से लेकर एकदम एडवांस लेवल तक, ऐसे एनएलएम के, ऐसे फ्रिक्शन के, ऐसे वर्क पावर एनर्जी के सारे लेक्चर हैं उसमें, ऐसे प्लस टू के, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के, करंट इलेक्ट्रिसिटी के, मैग्नेटिज्म के, ईएमआई के, ऑप्टिक्स के सारे लेक्चर एकदम एडवांस लेवल तक के। और जिस मर्जी उस कोचिंग से आप कंटेंट मैच करा लो, आप बोलोगे कि यार तो मतलब कमाल कर दिया यार सर ने, मतलब यार फ्री दे दिया, सब कुछ दे दिया, एकदम मजा आएगा। विजन ही वही है भाई, है ना। आओ सुनो, देखो करें, बढ़िया बात करें, नोट किया तुमने इसको, है ना। आ जाओ, देखो बड़े ढंग से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, है ना। देखो मैं थोड़ा सा इसको छोटा कर दूं ताकि आपके एक पेज पे आ जाए, अगर आ जाए तो। देखो आ जाए तो आ भी जाए, है ना। कोशिश करते हैं, ज्यादा छोटा हो गया है, थोड़ा सा और लो, मैंने कोशिश करी है थोड़ी थोड़ी, है ना। लो मैं साइड में हो जाता हूं एक बार, देखो करा क्या, अरे पक्का सोच ले, चलो आ जाओ। देखो तो बेसिक बेसिक सवालों से अब मैं चर्चा को थोड़ा सा प्रारंभ करता हूं, आपको मजा जरूर आएगा एकदम हंड्रेड टेन परसेंट मजे की तो गारंटी दे रहा हूं मैं बिल्कुल एकदम, है ना, मजे की गारंटी है भाई, देखो पूरी एकदम। बोले समझ नहीं आए पर मजा आना चाहिए, अरे समझ आएगा तभी तो मजा आएगा, समझ नहीं आएगा तो मजा कैसा, है ना। समझ आना बहुत जरूरी है। मैं रहूं या ना रहूं, तुम मुझ में सदा बाकी रहना, बस इतना ही तुमसे कहना, बस इतना ही तुमसे कहना, चलो जी बढ़े आगे बढ़े, इतना तो समझ आया है ना। अब बेटा मेरी बात सुन, देखा जा तो मिलकर के हम लोग कुछ कुछ सवाल करेंगे, आपको अच्छा लगेगा बहुत, है ना। देख बेटा क्या मैं बोला तेरे को, मैं ये बोला कि बेटा आप ऐसा मान लो, सवालों के साथ शुरू कर रहा हूं मैं धीरे धीरे, है ना। देखो क्या करा है मैंने ये, देखो तो सवालों के साथ हम लोग धीरे धीरे शुरू कर रहे हैं। क्या क्या सवाल हैं, देखो ये सवाल है, है ना। देख सवाल सुन, तो सवाल अपने को ऐसा बोला गया है कि आप बेटा मान लो कि ये जैसे ना अपने पास कोई एक्सिस ऑफ रोटेशन है, ठीक है, ये क्या है, कोई ऐसे एक्सिस ऑफ रोटेशन है और इसके अबाउट क्या है, ओमेगा से पार्टिकल को ऐसे घुमाया जा रहा है। अभी एक्सप्लेन करूंगा मैं, अच्छा लगेगा आपको, डोंट वरी, है ना। देख सुन, तो क्या है ये है, देख क्या बोला गया, क्या बोला गया, क्या बोला गया, ऐसे बोला गया। देखो बोला कि एक रस्सी से ना, एक रस्सी से पार्टिकल को हमने क्या करा, हमने यहां पर ऐसे बांध दिया, ठीक है। पार्टिकल क्या क्या मतलब है, पार्टिकल का मतलब है कि एक डब्बा है, एम मास का एक डब्बा है। कितने मास का है, एम मास का एक डब्बा है। उस एम मास के डब्बे को हमने क्या करा, एक रस्सी से ऐसे बांध दिया और रस्सी से बांध करके हम क्या कर रहे हैं, उसे ऐसे ओए ऐसे घुमा रहे, ओए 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 ऐसे घुमा रहे, ऐसे ओए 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 ऐसे घुमा रहे हैं। बोलो बात समझ आ रही? अरे पक्का। अब सोचो जब पार्टिकल को जब आप ऐसे घुमाओगे, ऐसे घुमाओगे, है ना, तो सुनना ध्यान सुनना, अगर वो ऐसे नीचे लटका भी हो ना डब्बा और आप उसे घुमाना शुरू कर दो तो धीरे धीरे आप देखोगे कि वो जो रस्सी है ना वो ऐसे सीधी हो जाएगी और उसके बाद कैसे घूमेगा, ऐसे ओए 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 ऐसे घूमेगा। बोलो बात समझ आई? अरे पक्का। तो आपको बस यही सवाल पूछा गया है कि अगर इस रस्सी की जो लंबाई है, अगर वो आर है, इस रस्सी की लंबाई या आर है या एल है, जो भी आप मानना चाहें, तो बोला गया कि रस्सी में टेंशन बताओ कि रस्सी में टेंशन कितनी है। ये सिंपल सवाल एकदम। मैं यहां साइड में खड़ा हो जाता हूं, सवाल आपके सामने है। आपको सवाल क्या बोला जा रहा है, आपको सवाल बोला जा रहा है कि इस रस्सी में जो टेंशन होगी वो टेंशन कितनी होगी, आप तो बस वो टेंशन बता दो, ठीक है जी। ये सवाल है, है ना। एम मास का डब्बा, आर रस्सी से उसको लटका दिया, तो बोल रहे रस्सी में टेंशन बताओ, ओमेगा से उसको घुमाया जा रहा है, ये ओमेगा है, ये आपको दे रखी है। चलो कर दिया। देखो मैं तो साइड में आ गया हूं भाई, बिल्कुल एकदम। सोच लो, आसान सवाल है, इससे आसान कुछ नहीं हो सकता। करा तुमने। अब देख सुन, देख ध्यान से देख बेटा, आपको ना लॉजिकली एक बात समझ आनी चाहिए। क्या समझ आनी चाहिए, देखो मैं बताता हूं, देखो ध्यान से देखो, मैं आपको समझाता हूं कि बेटा ये जो गोला है ना, ये जो गोला है, गोला है मतलब ये जो पार्टिकल है, आप देखें बहुत ध्यान से, तो ये पार्टिकल आपको इस तरह के किसी गोले में आपको घूमता नजर आएगा। किस तरह के गोले में, देखो मैं समझाता हूं, देखो देखो अब मुझे एक बात बताओ, जब आप इसे घुमाओगे तो क्या वाकई में क्या ये जो पार्टिकल है क्या आपको ऐसे घूमता नहीं नजर आएगा कि यार ये तो एक ऐसे किसी गोले में घूम रहा है यार, बोलो, है ना। मैंने आपको फील दिलाने के लिए डायग्राम थोड़ा अच्छा बनाया है, देखो, बोलो घुमाएगा कि नहीं घुमाएगा? हाँ जी सर, आप बिल्कुल सर सही कह रहे हो सर, ये बात तो सही है बिल्कुल एकदम, है कि नहीं, कि जो सर ये जो पार्टिकल है, ये जो एम मास का जो डब्बा है सर, ये इस गोले में ऐसे घूम रहा होगा सर, आप बिल्कुल सही कह रहे हो, है ना। और अब मेरी बात सुन, थोड़ी ही देर पहले मैंने आपको एक बात बताई थी क्या, कि अगर किसी पार्टिकल को अगर किसी गोले में घुमाया जाता है तो उस पर गोले के सेंटर से बाहर की तरफ एक फोर्स लगता है जिसे कहा जाता है centrifugal force, और वो centrifugal force या तो M V square by R के बराबर होता है या एम ओमेगा स्क्वायर are के बराबर होता है। होता है कि नहीं होता, है ना, ऐसा ही है ना। अब मेरी बात सुनो, तो गोले के सेंटर से, गोले का सेंटर कहां है, देखो ये गोले का सेंटर है, ये क्या है, गोले का सेंटर है, और गोले के सेंटर से और बाहर की तरफ एक फोर्स लगता है, और कितना लगता है, वो लगता है एम ओमेगा स्क्वायर आर। बोला सर बिल्कुल सही बोले सर आप, मैं बिल्कुल बेसिक सवालों से शुरू कर रहा हूं ताकि अच्छे सवालों में तेरे प्राण नहीं निकले, समझ गया ना। हाँ सर आपने बोला सर। अब मुझे एक बात बताओ, क्या ये गोला, क्या ये जो पार्टिकल है, क्या ये अंदर की तरफ आ गया क्या? बोला नहीं आया। क्या इस रस्सी को तोड़ करके बाहर निकल गया क्या? नहीं निकला। तो इसका मतलब कि अंदर की तरफ वाले फोर्स और बाहर की तरफ वाले फोर्स दोनों कैसे हैं? बराबर हैं। क्योंकि अगर गोले को छोड़ करके अंदर आ जाता तो हम कहते कि टेंशन ज्यादा है। क्योंकि ध्यान से देखो, अगर मैं इस एम मास के गोले पर अगर बैठ जाऊं, है ना, एम मास के डब्बे पर अगर मैं बैठ जाऊं तो मैं क्या देखता हूं कि देखो टेंशन की एरो अंदर है और M M omega square R की जो एरो है वो बाहर है। तो ना तो ये बाहर गया और ना तो ये अंदर गया। इसका मतलब कि अंदर की तरफ वाले फोर्स और बाहर की तरफ वाले फोर्स दोनों कैसे हैं? बराबर हैं। तो बेटा टेंशन की वैल्यू डायरेक्ट मैंने लिखी, क्या लिखी? M omega square R. This is the value of tension. ये बात बोला आया कि नहीं आया? आना चाहिए था तेरे को, देख बिल्कुल बेसिक सवाल है ये तो, अभी तो मैंने शुरू ही नहीं किया पढ़ाना, आप ये समझ लो क्या पढ़ा रहा है फिर इतनी देर से जब शुरू ही नहीं किया तो। <laughs> आया क्या? अरे पक्का सोच लो। चलो आ जाओ, और बढ़िया बढ़िया बात करता हूं मैं। देखो हाँ, इसका स्क्रीनशॉट ले लो एक बार, मैं साइड में हो जाता हूँ, अच्छी बात करेंगे फिर अपन। चलो करा, आगे बढ़ जाऊं पक्का? चलो ठीक है, देखो और देखो और बढ़िया बढ़िया बात करते हैं, है ना, अच्छा लगेगा आपको। ये देखो, फिर एक आध सवाल आपसे कराऊंगा बाद में। ये देखो बेटा, अगर मैं आपको ये कहूं कि आप मान लीजिए कि क्या है अपने पास एक इस तरह से सीलिंग है, सीलिंग समझते हो ना, और वहां से क्या है हमने किस तरह से एक पेंडुलम को ऐसे लटकाया है, ये रस्सी है एक इस तरह से, ठीक है, एक इस तरह से एक रस्सी है, इस रस्सी को हमने यहां पर ऐसे लटका दिया, ठीक है। और रस्सी की सहायता से हमने क्या लटकाया, हमने एक एम मास का एक जो बॉब है उसको यहां पर हमने इस तरह से लटका दिया है, ठीक है। एक एम मास का एक बॉब है उसे इस तरह से लटका दिया गया है, किससे, छत से। ये हमारी छत है। बोलो बात समझ आ गई? अरे पक्का है ना? और मेरी बात सुनो, देखो ध्यान से देखो। तो बोला गया कि जो एम मास का जो बॉब है ना, इसकी इस तरफ एक रफ्तार है, कितनी है, वी है। कितनी है, वी है। बोलो बात समझ आ गई? अब आपको सवाल बोला जा रहा है कि इस रस्सी में कितनी टेंशन है, ये टेंशन आप बता दीजिए, है ना। इस रस्सी में कितनी टेंशन है, ये टेंशन आप बता दीजिए। मैं तो यहां साइड में खड़ा हो जाता हूं बढ़िया ढंग से, है ना। आप करो, सवाल आपके सामने है, रस्सी में टेंशन आपको बतानी है। चलो कर दोगे क्या? अरे पक्का हो भी गया होगा अब तक तो, अच्छे बच्चे हैं मेरे एकदम। कर दोगे नहीं कर दोगे बोलो? पक्का? चलो ठीक है जी, आ जाओ, है ना। क्या करा तुमने, देखो तुमने यही करा होगा ना, तुमने ये सोचा होगा क्या कि यार अगर ये इस तरह से अगर ये जाएगा तो वाकई में इसका जो मोशन है वो कुछ कुछ ऐसा होना चाहिए, इसका जो मोशन है वो कुछ कुछ ऐसा होना चाहिए। तो वाकई में जो ये जो पॉइंट ऑफ सस्पेंशन है यही क्या है, गोले का सेंटर है। तो सर सर देखो आपने सर हमें एक बात बताई अभी थोड़ी देर पहले, क्या बात बताई कि सर जब कोई पार्टिकल किसी गोले में घूमता है तो उस गोले उस पर सेंटर से बाहर की तरफ एक फोर्स लगता है जो कि M V square by R के बराबर होता है। अब मैं क्या बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं कि रस्सी की लंबाई को आप आर मान लो, मैंने दी नहीं थी पर मैंने बोल दिया, चलो आर मान लो। और सर जब कोई पार्टिकल वर्टिकल प्लेन में होता है तब उसका जो वेट है सर वो भी तो नीचे लग रहा होता है, वो किसके बराबर है, वो mg के बराबर है। अब आप देखो तो नीचे जो फोर्सेस हैं वो कितने हैं, एक तो है mg और एक है mv square by are, है ना। नीचे दो फोर्सेस हैं, कौन कौन से फोर्सेस हैं, एक तो है mg और एक है mv square by are, और ऊपर की तरफ जो फोर्स है वो है टेंशन। अब आप देखो ना तो पार्टिकल ऊपर जा रहा गोले को छोड़ करके, ना नीचे जा रहा, इसका मतलब कि नीचे के तरफ वाले फोर्स और ऊपर के तरफ वाले फोर्स दोनों ही कैसे हैं, बराबर हैं। क्योंकि अगर ये पार्टिकल गोले को छोड़ करके ऊपर भाग जाता तो हम कहते हैं कि ऊपर के फोर्स जाता है, और अगर मैं कहता कि नीचे भाग गया तो मैं कहता नीचे के फोर्स ज्यादा है, परंतु दोनों में से कुछ भी ऐसा नहीं हुआ। इसका मतलब कि ऊपर के तरफ वाले फोर्स is equal to नीचे के तरफ वाले फोर्स एम जी और plus M V square by R. This is the tension in the string of the pendulum. बोलो कहानी समझ आई? कितना आ गया? सिंपल सिंपल सवाल शुरू कर रहा हूं अभी तो, सवालों का लेवल देखता जा तो कहां जाएगा। T is equal to M G plus M V square by R. बोलो आया पक्का? अरे सोच ले, चलो आ जाओ, बढ़िया सा स्क्रीनशॉट लो। देखो सवाल का लेवल उठाता हूं थोड़ा सा, करो, ले लिया स्क्रीनशॉट ले लिया, चलो आ जाओ, देखो और देखो और बढ़िया बात करता हूं मैं आपके साथ, अच्छा लगेगा आपको, बहुत मजा आएगा। देखो हो कितनी हसरत है हमें तुमसे दिल लगाने की, पास आने की तुम्हें जिंदगी में लाने की, कि दिल की बात तुम्हें कैसे कहें, कैसे कहें, कितनी हसरत है हमें तुमसे दिल लगाने की, पास आने की तुम्हें जिंदगी में लाने की। चलो जी, देखो सवाल समझ आ रहा है तुम्हारे को? सवाल मैंने क्या बोला? सवाल मैंने बोला कि भाई साहब ये क्या है, एक पेंडुलम था। पेंडुलम की जो रस्सी है ना बेटा, रस्सी, उस रस्सी की जो लंबाई है वो लंबाई है दो मीटर। वो लंबाई कितनी है? दो मीटर है। और उसके साथ हमने एक पांच किलो का जो एक गोला है उसको हमने लटका दिया है। और फिर हमने क्या करा, हमने उसको यहां से थोड़ा सा ऐसे खींच लिया और वो जो एंगल है ना ऊपर, वो एंगल आपको दिया गया है कि वो सैंतीस डिग्री का एंगल है। और अब आपसे पूछा जा रहा है कि रस्सी में टेंशन बताओ, क्या बताओ, रस्सी में टेंशन बताओ। कितना बेकार आदमी है, खुद तो करता है सिंपल सिंपल, हमसे कराता है टफ टफ। बेटा पेपर आपको देना है, <laughs> मेरे को थोड़ी देना है, मेरा तो हुआ लिया जो होना था, पेपर आपको देना है इसलिए आपसे करा रहा हूं। चलो यहीं पे वीडियो को रोक दो, यहीं पे रोक दो, रोक दो, रोक दो। हाँ खुद से करो ट्राई। देखो अगर आपको एनएलएम आता है, आपको फोर्स के कंपोनेंट तोड़ने आते हैं तो आपके लिए सवाल आसान है, और नहीं तो भाई साहब पंगे हो जाएंगे, है ना। कर लो। मैं रहूं या ना रहूं, गाना मत सुनो, मैं तो ऐसे ही गा रहा हूं। तुम मुझ में सदा बाकी रहना, बस इतना ही तुम। ये देख गड़बड़ कर दी ना एक थोड़ी सी, ये वेलोसिटी तो पर सेकंड है ना, हाँ वेलोसिटी है भाई ये, कहीं बोलो पर सेकंड स्क्वायर ही क्या लिख रहा है ये, है ना। हाँ बस इतना ही तुमसे कहना, बस इतना ही तुमसे कहना। करा तुमने?
पक्का मैं करा दूं? अब देख मेरी बात सुन, आ जाओ। तो बेटा हमें एक बात समझ आनी चाहिए कि जब वर्टिकल प्लेन में जब इस समय हमारे पास ये मौजूद है सिस्टम पूरा, तो एक फोर्स इसके ऊपर नीचे की तरफ लग रहा होगा जो कि इसके mg के बराबर होगा, जो कि हो जाएगा कितना, 50 न्यूटन। कितना हो जाएगा बेटा, 50 न्यूटन, ठीक है। अब बेटा अगर इसी लाइन को आप बहुत ध्यान से देखें, अगर इसी लाइन को अगर मैं इस तरह से आगे अगर मैं एक्सटेंड करूं, है ना, इसी लाइन को अगर मैं इस तरह से आगे एक्सटेंड कर दूं, है ना, देखिए एक मिनट, इसी लाइन को अगर मैं हल्का सा आगे एक्सटेंड कर दूं तो बेटा अगर ये एंगल अगर 37 डिग्री है, आप बहुत ध्यान से देखें तो ये एंगल भी हो जाएगा 37 डिग्री, है ना। कितना हो जाएगा, 37 डिग्री हो जाएगा, है ना। मैं ऐसा समझो अपने को बात समझ आ गई, है ना, 37 और डिग्री। अच्छा देखो अगर ये 50 है तो इस तरफ कितना, 50 का कॉस 37 है ना, इस तरफ कितना, 50 का कॉस 37, और 50 का कॉस 37 मतलब कि 50 इंटू फोर बाय फाइव, तो ये हो जाएगा कितना, 40 न्यूटन। और ये हो जाएगा 50 का साइन 37 मतलब कि 50 इंटू थ्री बाय फाइव, तो ये हो जाएगा 30 न्यूटन। बोला सर ठीक है, बात समझ आ गई। अच्छा एक बात और, मैंने आपको एक बात और बताई आज, क्या बताई कि जब कोई पार्टिकल किसी गोले में घूम रहा होता है, आप देखो वाकई में ये एक सर्कुलर आर्क में ही घूमने वाला है, है ना। तो जब कोई पार्टिकल किसी गोले में घूम रहा होता है तो उस पर लगता है सेंटर से बाहर की तरफ एक फोर्स जो कि M V square by R के बराबर होता है, होता है कि नहीं होता है? तो इस पर एक फोर्स बाहर की तरफ और लग रहा होगा जो कि M V square by R के बराबर होगा। बोलो बात समझ आ गई ना? तो वो जो एडिशनल फोर्स है वो आ गया एम और साथ में we square मतलब के 100, ओके, और डिवाइडेड बाय कितना, आर, और आर की वैल्यू कितनी है, 2 है, तो ये कितना आ गया, ये आ गया 50। तो एक एडिशनल फोर्स और आ गया, कितना आ गया बोलो, वो आ गया 250 न्यूटन, है ना। अब मुझे एक बात बताओ, क्या ये जो 5 किलो का जो गोला है, क्या ये इस रस्सी को तोड़ करके बाहर निकल गया? बोला नहीं सर, बाहर तो नहीं निकला। क्या सेंटर इसको सर्कल को छोड़ करके क्या अंदर घुस गया? बोला सर अंदर भी नहीं घुसा। इसका मतलब कि अंदर की तरफ वाले फोर्स और बाहर की तरफ वाले फोर्स दोनों बराबर हैं। तो मैं क्या लिख सकता हूं, मैं लिख सकता हूं कि tension is equal to 250 newton और प्लस साथ में कितना लिखा जाएगा, ये लिखा जाएगा 40 न्यूटन। तो जो टेंशन लिखा जाएगा वो लिखा जाएगा बेटा 290 न्यूटन। ये बात हो गई। बोलो कहानी समझ आई है कि नहीं आई, है ना? कैलकुलेशन का बस थोड़ा सा ध्यान रख लेना कि मैंने कुछ गड़बड़ नहीं करी हो, है ना, बाकी मेरे को लग रहा है सब कुछ सही है, है ना। चलो जी, कहानी समझ आई? अरे पक्का ऐसा सवाल मिलेगा तो कर दोगे? लो अगर कर दोगे ना तो एक सवाल मैं आपको यहां पर दे रहा हूं, आपका ये होमवर्क क्वेश्चन नंबर 1 है। आप नीचे कमेंट करके बताना sir homework question number 1, sir ये आंसर। लो देखो, भगवान के लिए कोई बच्चा गलत नहीं करेगा, देखो ध्यान से देखो, जो गलत कर दे वो घर पर शीशे के सामने खड़ा होकर के रोएगा कि हे भगवान, मास्टर ने इतना अच्छा पढ़ाया, पढ़ाया है ना, हाँ, बोला अपनी तारीफ अपने ही मुंह से कर रहा है ये, है ना। मास्टर ने इतना अच्छा पढ़ाया फिर भी मुझसे नहीं हो रहा, हे भगवान उठा ले मास्टर को, है ना। यहां देखो, देखो, चलो आपको क्या बताना है अगेन, सवाल वही है, क्या सवाल है? रस्सी में टेंशन बताओ। चलो कोई नहीं, तो लिख दिया है ना। चलो पांच मीटर लंबी रस्सी है, तिरपन डिग्री से खींच रखी है, ठीक है, दो किलो का मास है। अब आपको बोल रहा है कि दस मीटर पर सेकंड से जा रहा है, बोलेगा बताओ रस्सी में टेंशन कितनी हो जाएगी। ये होमवर्क क्वेश्चन नंबर वन है आपका, कर दोगे ना? घबरा तो नहीं जाओगे? नीचे कमेंट करना मेरे को, समझ जाओगे ना। चलो आ जाओ, और देखो, और बढ़िया बढ़िया बातें करता हूं मैं, देखो आ जाओ। झिंगल लहू झिंगल लहू, देखो देख क्या है ना हिसाब किताब, देखो मैं बताता हूं तेरे को, सुन। तो अगेन वही कि एक्सिस ऑफ रोटेशन है, है ना, आपसे करवाना ये सवाल भी मेरे को, मैं तो करा चुका हूं, ठीक है। इस तरह से इसको घुमाया जा रहा है, अरे यार चलो इस तरह से इसको घुमाया जा रहा है, ऐसे घुमाया जा रहा है, ठीक है। और ओमेगा आपको दे दी गई है कितनी, टेन रेडियन पर सेकेंड, ठीक है। ओमेगा आपको दे दी, कितनी दे दी, टेन रेडियन पर सेकेंड दे दी, है ना। अब और क्या बोला गया देखो, और ये बोला गया कि एक डब्बा है यहां पर, ठीक है, मैं बना देता हूं, लो ये डब्बा है दो किलो का, ठीक है। उसके बाद बोला गया कि एक डब्बा और है, एक डब्बा यहां पर और है, और ये जो डब्बा है, ये डब्बा है बोला गया तीन किलो का, ठीक है। और क्या क्या चीजें दी गई हैं आपको, और देखो और चीजें भी आपको दी गई हैं, क्या क्या दी गई हैं वो सुनो। देखो देख बेटा, ये जो आपको दूरी है ना, ये दी गई है एक मीटर, और ये जो दूरी है ये भी आपको दी गई है एक मीटर। बोलो बात समझ आ गई? अरे पक्का। अब बोला जा रहा है कि इस रस्सी में जो टेंशन है, इस वाली में, किस वाली में, इस वाली में जो टेंशन है उसको बोला गया है टी वन, और इस रस्सी में जो टेंशन है उसको बोला गया है टी टू। अब आपको यही दोनों सवाल पूछे भी गए हैं, क्या कि एक तो टी वन बता दीजिए और एक साथ में ये टी टू बता दीजिए, ठीक है। चलो एक्सिस ऑफ रोटेशन के अबाउट इनको ऐसे घुमाया जा रहा है, ठीक है, समझ जाओगे क्या? चलो मैं तो कहता हूं वीडियो को यहीं पे स्टॉप कर लो और स्टॉप करके खुद से ट्राई करो कि देखो सर मैंने तो ये सोचा है सर ये आना चाहिए, ठीक है। चलो जी कर लो कर लो कर लो, मैं तब तक थोड़ा सा पानी पी लेता हूं, है ना। करो, डेटा आपके सामने है सारा। हाँ जी चलो, करा तुमने, सोच लिया, अपनी तरफ से सोच लिया? मैं करा दूं? देख बेटा सुन, आ जाओ यहां आ जाओ। अच्छा आप मुझे एक बात का जवाब दीजिए कि ये जो तीन मीटर का जो, ये जो तीन किलो का जो मास है, इसकी एक्सिस ऑफ रोटेशन से दूरी कितनी है? एक मीटर है। कितनी है? एक्सिस ऑफ रोटेशन से दूरी है दो मीटर। कितनी है? दो मीटर। बेसिकली जो तीन किलो का जो मास है ना, ये इतने बड़े गोले में घूम रहा है। आप देखो ध्यान से देखो, है ना, घूम रहा है कि नहीं घूम रहा? मैं थोड़ा अच्छा बनाने का प्रयास करता हूं, रुको देखो ध्यान से देखो। अब तो क्या है अपने पास हिसाब किताब बढ़िया है ना, बना देंगे अपन। लो यहां देखो, आप तो अपन कुछ भी बना सकते हैं बेटा। लो और बढ़िया बनाते हैं। लो एक मिनट, देख बेटा, तो वाकई में ये जो तीन किलो का जो मास है ना, ये इस गोले में घूम रहा है। तो इस बात से एग्री करता है ना हंड्रेड टेन परसेंट? देख ले एकदम पक्का है ना। तो बच्चा बोला हाँ सर सही है सर आपकी बात कि जो तीन किलो का जो मास है ये वाकई में इस गोले में ऐसे घूम रहा है। बोलो घूम रहा है कि नहीं घूम रहा? बच्चा बोला हाँ सर घूम तो रहा है सर, सही बोल रहे हो आप, है ना। और मैंने आपको आज ही बताया, क्या बताया कि किसी पार्टिकल पर जब वो गोले में घूम रहा होता है तो गोले के सेंटर से बाहर की तरफ एक फोर्स लगता है जो किसके बराबर होता है? एम ओमेगा स्क्वायर आर के बराबर होता है। चलो तो बाहर की तरफ वाला फोर्स लिखो, देखो तो बाहर की तरफ वाला फोर्स कितना है? एम और साथ में ओमेगा स्क्वायर, देखो ओमेगा कितना है? टेन रेडियन पर सेकेंड, तो टेन का स्क्वायर और साथ में आर, देखो एक्सिस ऑफ रोटेशन से दूरी देखो कितनी है, दो मीटर है, तो ये आ गया दो एम ओमेगा स्क्वायर आर. तो बेटा जो बाहर की तरफ जो फोर्स लग रहा है वो लग रहा है तीन गुणा सौ गुणा दो, तो भाई साहब बाहर की तरफ वाला फोर्स कितना है? सिक्स हंड्रेड न्यूटन। क्या मैं समझू, बात समझ आई? अरे पक्का। अब आप बहुत ध्यान से देखो, आप इसके ऊपर बैठ जाओ, तीन किलो वाले डब्बे पर आप बैठ जाओ, आप बहुत ध्यान से देखोगे तो जो एफ की जो एरो है वो है बाहर की तरफ और टेंशन की जो एरो है वो आप देखोगे कहां है, अंदर की तरफ है। अब तीन किलो पर आप बैठे हुए हो, आपने बाहर देखा, बाहर उस तरफ तो नहीं जा रहा, आपने इस तरफ देखा, इस तरफ तो नहीं जा रहा, इसका मतलब कि इधर की तरफ वाले फोर्स, इधर की तरफ वाले फोर्स दोनों बराबर है। तो बेटा टी वन की वैल्यू जो है वो हमारे पास कितनी आ गई, वो आ गई छह सौ न्यूटन। कितनी आ गई? छह सौ न्यूटन। बोल कहानी समझ आई? अरे पक्का, इसमें कोई खास बात नहीं है। और देखो, और बढ़िया बात करता हूं मैं आपके साथ, ये देख, है ना। अब बेटा अगर मैं इसकी बात करूं, दो किलो वाले डब्बे की अगर मैं आपके साथ बात करूं तो देखो दो किलो वाले डब्बे की कहानी क्या है वो देख, वो दिखाता हूं तेरे को कि जो दो किलो का जो डब्बा है ना वो घूम रहा है इस गोले में, देखो है ना, ले सही जचा दिया मैंने, है ना, यहां आ जाओ। अब बेटा ये जो दो किलो का जो डब्बा है, मैंने कहा हाँ ठीक है जी घूम रहा है सर, बात तो आपकी सही है सर, है कि नहीं। अब देखो तो जो दो किलो का जो डब्बा है वो घूम रहा है इस गोले के अंदर, है ना, आप समझ पा रहे हो ना मेरी बात, वो इस गोले में घूम रहा है ऐसे, है ना, ऐसे घूम रहा है। तो अब आप देखो उसकी कहानी सुनो आप, तो जब हम उसकी कहानी सुनेंगे तो हम पाएंगे कि इस दो किलो वाले डब्बे पर, बेटा ध्यान से देखना भाई, पूरा फोकस है, आप देखो हंड्रेड टेन परसेंट पूरा फोकस है, गुचड़ मुचड़ हो जाएगा नहीं तो। देखो तो बेटा दो किलो वाले डब्बे पर एक फोर्स तो बाहर की तरफ आप देखो ये टी वन ही है, है ना, देखो ना आप इस पर बैठ करके देखो दो किलो वाले पर, तो आप देखोगे कि टी वन की एरो इस तरफ है, तो इस पर बाहर की तरफ एक जो फोर्स है वो तो है टी वन, वो तो है टी वन, और एक इसका एम ओमेगा स्क्वायर आर है ना, एक इसका एम ओमेगा स्क्वायर आर, इसे मैं क्या बोल देता हूं, एफ बोल देता हूं, क्या बोल देता हूं, एफ। और एफ की वैल्यू मैं नीचे आपको कैलकुलेट करके दिखाता हूं क्योंकि जगह नहीं है वहां लिखने की, है ना। तो देखो एफ की वैल्यू कितनी है, देखो एम और साथ में ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा स्क्वायर मतलब कि कितना, दस का स्क्वायर है ना, तो दस का स्क्वायर और साथ में आर। अब इसके लिए आर कितना है, इसके लिए आर है वन मीटर। बोलो बात समझ आ गई। तो देखो जो एफ की जो वैल्यू कितनी है, दो गुणा सौ, कितना आया, दो सौ न्यूटन, है ना। तो अब आप बहुत ध्यान से देखें तो जब इस डब्बे के ऊपर जब मैंने बैठ करके देखा तो मैंने क्या देखा कि यार ये जो T2 की जो एरो है ये तो है अंदर की तरफ, T2 की जो एरो है वो तो अंदर की तरफ, और एक फोर्स की एरो बाहर और एक T1 की एरो बाहर, परंतु ये डब्बा फिर भी ना तो इधर जा रहा और ना तो इधर जा रहा। इसका मतलब कि इधर की तरफ वाले इधर की तरफ वाले दोनों फोर्स कैसे हैं, बराबर हैं। तो बेटा जो T2 की जो वैल्यू आ गई, बहुत ध्यान से आप देखें तो T2 की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी F plus T1। कितनी आ जाएगी, F plus T1। तो बहुत ध्यान से आप देखें तो T2 is equal to F, F की वैल्यू मैंने अभी अभी निकाली, बोलो कितनी निकाली, 200 न्यूटन निकाली, तो ये कितना आ गया 200, और प्लस T1, T1 देखिए बेटा T1 था 600 न्यूटन, तो T2 कितना आ गया, T2 आ गया रे 800 न्यूटन। चलो क्या मुझे कहानी समझ आई है? अरे पक्का, या प्राण निकल गए, बोले सर पता नहीं क्या पढ़ा रहा है ये क्या नहीं पढ़ा रहा, भाई साहब या तो यही जानता है या ऊपर वाला जानता है। तुम्हें, तुम भी जानते हो नहीं जानते हो, आ रहा है तुम्हें? हाँ, तो ये कहानी समझ गए पक्का? चलो मैं यहाँ हो जाता हूं, इस साइड में हो जाता हूं मैं, है ना। फिर उसके बाद आप क्या करना, बढ़िया से इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, फिर अपन चर्चा को और आगे बढ़ाएंगे, है ना। कर लो, लो स्क्रीनशॉट ले लो, चलो ले लिया, स्क्रीनशॉट ले लिया, आगे बढ़ जाऊं? अरे पक्का? चल ठीक है, सुनो और देखो और बढ़िया बढ़िया बातें करते हैं, यहां आ जाओ। देख बेटा, अच्छा एक बार ना सवालों को थोड़ा सा और आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको एक आध बातें और बताता हूं, ठीक है। देख बेटा, मैंने मैंने तेरे को क्या बोला कि फॉर Circular Motion, क्या मैंने बोला था, याद करो, है ना, थोड़ा अच्छा कर देते हैं इसको, रुको एक मिनट। क्या बोला था मैंने कि फॉर Circular Motion, देखो फॉर Circular Motion, देखो जब कोई पार्टिकल, मैंने आपको बोला था कि जब वो सेंटर में इस तरह से सर्कल में जब वो घूमता है इस तरह से, तो क्या बताया मैंने आपको कि अगर मान लो वो आर रेडियस के गोले में अगर वो घूम रहा है तो उसके ऊपर एक तो फोर्स लगता है अंदर की तरफ, है ना, यहां पर अंदर की तरफ लगता है, वो रेडियल एक्सेलरेशन होता है, और एक इस तरह से लगता है वो होता है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। और मैंने आपको क्या बताया था, मैंने आपको ये बताया था कि बेटा फॉर Circular Motion A R जो है वो जीरो नहीं हो सकता, एटी जो है वो मे और may not be zero, may और मे not be zero, ठीक है। पर बेटा ध्यान सुनो, आज मैं आपको एक और बात बताता हूं, ध्यान से देखो, अच्छा लगेगा आपको। मैं आज आपको एक कंडीशन और ऐड करके देता हूं। क्या मैंने बोला? मैंने बोला कि A R can be zero momentarily, ठीक है। ऐसा केस भी पॉसिबल है क्या कि जहां पर ए आर जीरो हो और ए टी जीरो ना हो, ए टी जीरो ना हो, ये केस भी पॉसिबल है, ये केस भी पॉसिबल है। सर ऐसा कैसे सर पॉसिबल है सर, बात समझ नहीं आई सर। देखो मैं बताता हूं बेटा, देख ध्यान से देख। अगर मैं तेरे को ये कह दूं कि मान लो कि आपके पास क्या है, ये कोई सिंपल पेंडुलम का मैं एक केस आपको बना करके दिखाता हूं कि शुरू में जो पार्टिकल है वो तो बिल्कुल ऐसे बीच में ही था, है ना। देख ध्यान से देख, अभी बनाते हैं बढ़िया ढंग से, आपको मजा आएगा। धन्ना रे धन्ना रे धन्ना रे नाना रे। देख मैं तेरे को जरा बोला कि मान लो कि बेटा ये जो है ना, ये ये है आपकी एक्सट्रीम पोजीशन, ये है आपकी एक्सट्रीम पोजीशन है आपकी, ठीक है। तो बेटा जहां पर एक्सट्रीम पोजीशन आती है, मैं कह रहा हूं कि मान लो ये थीटा एंगल है, है ना, और ये आपकी हो गई एक्सट्रीम पोजीशन। क्या हो गई? एक्सट्रीम पोजीशन। मैं मार्क कर देता हूं यहां पर, लो इसको भी, ताकि तुम्हें एक परसेंट भी क्या है मन में वहम नहीं रह जाए तुम्हारे, है ना। लो देखो, तो इसको मैंने बोला एक्सट्रीम पोजीशन है आपकी, ठीक है, एक्सट्रीम पोजीशन।
क्या होता है जब आप किसी पेंडुलम को ऐसे सस्पेंड कर देते हो तो वो पेंडुलम ऐसे आप हिला करके जब छोड़ते हो तो पेंडुलम ऐसे ऐसे ओए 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 ऐसे ही तो करता है, क्या कैसे करता है, है ना। तो बेटा ये जो पोजीशन है ना, ये वाली, ये इसे कहते हैं मीन पोजीशन, इसे कहते हैं मीन पोजीशन। और जो ये पोजीशन होती है जहां से पार्टिकल पलटी मारता है, जहां से पार्टिकल पलटी मारता है उसे कहते हैं एक्सट्रीम पोजीशन, है ना। क्या कहते हैं? Extreme position. जैसे जैसे पार्टिकल ऊपर उठता है धीरे धीरे उसकी रफ्तार घटती चली जाती है, और जहां रफ्तार घटती चली जाती है और फिर धीरे धीरे क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है, और जहां जीरो हो जाती है उसके बाद फिर पार्टिकल ऐसे पलटी मार जाता है। बोलो बात समझ आ गई। तो बेटा एक्सट्रीम पोजीशन पर आप बहुत ध्यान से देखें तो जो v है ना, v की वैल्यू होती है जीरो, v की वैल्यू कितनी होती है, जीरो होती है। और हमें तो पता है कि जो AR है, AR, AR किसके बराबर है, v square R के बराबर है। तो जो AR है वो क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। हालांकि ये मोमेंटरली होता है, है ना। मैं यहां नहीं, यहां के बजाय यहां लिखता हूं उसको, ताकि मेरे को थोड़ा स्पेस चाहिए यहां पर डायग्राम बनाने के लिए, है ना। क्या मैंने बोला कि मैंने कहा जैसे we are, जैसे अगर ए जो है वो किसके बराबर है, we square are के बराबर है, और we zero हो गया तो जो ए आर है वो कितना हो गया, जीरो। पर ये कैसा होता है, सिर्फ मोमेंटरली होता है। अगर परमानेंट ही हो गया तो पार्टिकल सर्कल को ही छोड़ देगा। मैं क्या बोला कि ये जो केस है ये मोमेंटरीली होता है, सिर्फ एक मोमेंट भर के लिए होता है, पूरा नहीं होता। ये मोमेंटरीली, मोमेंटरीली होता है, परमानेंट ऐसा नहीं होता है। अब ध्यान से देख, परंतु सर फिर इस सर्कल में कैसे घूमता है सर जब ए आर जीरो है तो? बहुत ध्यान से देख, सुन बेटा, अगर कोई एम मास का पार्टिकल हुआ तो क्या इसका जो एम जी है क्या वो नीचे लग रहा होगा? बोला हाँ सर। अब सोच, अगर इसी लाइन को अगर मैं आगे बढ़ा दूं और अगर ये थीटा है तो ये भी क्या है, थीटा है। बोलो बात समझ आ गई। तो बेटा ये होता है एम जी का कॉस थीटा, बोलो आता है फ्री बॉडी, है ना, और ये होता है एम जी का साइन थीटा। अब आप बहुत ध्यान से देखो तो mg का जो साइन थीटा है वो इस समय एक टेंजेंशियल फोर्स है। कैसा फोर्स है? टेंजेंशियल फोर्स है। आप बहुत ध्यान से देखो इस तरह से, है ना। अरे बोलो आया कि नहीं आया, थोड़ा और अच्छा बना देता हूं, ले आजा आजा आजा, ये देख ऐसे, ओए इस तरह से, है ना। तो आप देखो जो mg का जो साइन थीटा है वो एक टेंजेंशियल फोर्स है, है ना। तो देखो जो टेंजेंशियल फोर्स है वो किसके बराबर है, देखो m और g और साइन और थीटा। तो फोर्स क्या होता है, बॉडी का मास इंटू बॉडी का एक्सेलरेशन। और अगर फोर्स अगर टेंजेंशियल है तो एक्सेलरेशन भी कैसा होगा, टेंजेंशियल हो जाएगा। तो ये हो जाएगा mg साथ में साइन और साथ में थीटा, m ने m को मार दिया, तो जो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन आया वो कितना आया, g sine theta. तो देखो ध्यान से देखो आप, इस पर्टिकुलर केस में हमने क्या देखा कि जो AR है वो तो जीरो है, परंतु AT zero नहीं है। हालांकि ये सिर्फ मोमेंटरली होता है। जैसे ही AT लगेगा उसकी वजह से पार्टिकल इस दिशा में आने लगेगा, और जैसे ही आने लगेगा उसके पास एक v की वैल्यू आ जाएगी, और जैसे ही v की वैल्यू आ जाएगी AR आ जाएगा, और AR अगर आ जाएगा तो जीरो नहीं रहेगा।
बोलो आया कि नहीं आया? तो सिर्फ इस पर्टिकुलर पोजीशन पर, कहां पर, एक्सट्रीम पोजीशन पर, यहां पर, है ना, सिर्फ इस जगह पर पार्टिकल का जो ए आर होता है वो क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। पर यह सिर्फ मोमेंटरली होता है, ऐसा परमानेंटली नहीं होता, नहीं तो पार्टिकल सर्कल में मूव नहीं कर पाएगा। बोलो समझ आया आपको? अरे पक्का। बाकी इन जनरल मुझे यही समझना चाहिए कि फॉर circular motion particle का जो ए आर है वो जीरो नहीं होता, और ए टी जीरो हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, दोनों ही बातें हो सकती हैं। समझ गए हो? अरे पक्का, इसमें कोई खास बात तो नहीं है, है ना? चलो इसको नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो इसका बढ़िया सा। उसके बाद देखो मैं चर्चा को और आगे बढ़ाता हूं, ठीक है। मैं यहां साइड में आ जाता हूं, आप करो अब इसको। कर लिया? अरे पक्का, सोच ले। चलो आ जाओ, देखो चर्चा और आगे बढ़ाऊं, पक्का एकदम। चलो जी, तो अब हम लोग बात करते हैं थोड़ी सी कॉनिकल पेंडुलम की बात कर लेते हैं, ठीक है। किसकी बात कर लेते हैं? कॉनिकल पेंडुलम, है ना। एक हेडिंग बना लो कॉपी में, क्या हेडिंग बनाओगे? कॉनिकल पेंडुलम, ऐसे बनाना एक हेडिंग, ठीक है। कॉनिकल पेंडुलम, कॉनिकल है ना, जो कॉन जैसा हो बेसिकली। अभी आपको समझ आ जाएगा, देखना अच्छा लगेगा, बहुत बहुत आसान है, कोई खास बात नहीं उसके अंदर, है ना। कॉनिकल पेंडुलम, देखो मैं यहां लिख देता हूं, देखो देखो कॉनिकल पेंडुलम। चलो जी कॉनिकल पेंडुलम की बात कर लेते हैं। है आसान बिल्कुल एकदम, ऐसे टेंशन लेने की कोई बात नहीं है उसके अंदर, ठीक है। देख सुन, है ना, कॉनिकल पेंडुलम, है ना। क्या मैं समझू इतनी कहानी समझ आई है, है ना? बोले अभी तक समझाया क्या है इसमें जो आएगा, है कि नहीं? बोल रहे अभी से आई है, है ना। देख कॉनिकल पेंडुलम है बहुत आसान। देखो आपने क्या देखा इन जनरल, आपने अभी तक ये देखा होगा कि जो पेंडुलम्स हैं वो कैसे मूव करते हैं। आप ऐसे हिला करके छोड़ दो तो पेंडुलम ऐसे मूव करता है, कैसे? ऐसे ओए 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 ओए, है ना, एक लाइन में जो मूव करता है उस तरह के पेंडुलम को आपने क्या बोला हुआ है? आपने बोला हुआ है नॉर्मल पेंडुलम, जैसा होता है कोई, है कि नहीं, जैसे कोई नॉर्मल पेंडुलम होता है। पर बेटा जो कॉनिकल पेंडुलम होता है ना, वो ऐसे मूव नहीं करता, वो एक कॉन के शेप में मूव करता है। देखो सुनो, आ जाओ मैं आपको दिखाता हूं कॉनिकल पेंडुलम, है ना। देख कैसा होता है मैं बताता हूं। देख बेटा, तो अगर मैं आपको ये कहूं कि मान लो जैसे कि ये पेंडुलम है ना, जैसे ये क्या होता है, देखो मैं यहां ले आता हूं पास में, आप देख पाओगे, ये एक बोब है, देखो है ना, ये एक छोटा सा बोब होता है, इसे पेंडुलम का बोब कहते हैं, और ये है उसकी स्ट्रिंग, ठीक है।
तो अगर इसको हम लोग ऐसे बिल्कुल ऐसे जब छोड़ देते हैं ना, तो देखो इसका मोशन ऐसा होता है, है ना। ये एक नॉर्मल पेंडुलम मोशन है। ये कैसा मोशन है? एक नॉर्मल पेंडुलम मोशन है। मैं आपको दिखाता हूं, देखो यहां देखो, ये कैसा है? एक नॉर्मल पेंडुलम मोशन है। परंतु बेटा आप बहुत ध्यान से देखें, अगर इस पेंडुलम को अगर मैं हल्का सा ऐसे छोड़ दूं, देखो तो ये जो मोशन है ना, रुक जाओ एक मिनट, एक मिनट, ऐसे ये देखो, ये जो मोशन है ना, इसे कहते हैं कॉनिकल मोशन। देखो ध्यान से देखो, तो ये अपने मोशन से एक कॉन ट्रेस कर रहा है। देखो देख पा रहे हो क्या? ऐसे दिखाता हूं आपको, ये देखो, है ना, ये देखो, इस समय ये अपने मोशन से क्या ट्रेस कर रहा है? एक कॉन ट्रेस कर रहा है, एक कॉन बना रहा है। देखो, देख पा रहे हो क्या? अरे पक्का। तो इस तरह के मोशन को कहा जाता है कॉनिकल मोशन, और ये जो पेंडुलम है इसे कहते हैं कॉनिकल पेंडुलम, है ना। ये पढ़ने वाले हैं अब हम, बहुत मजा आएगा। देखो मजा आ गया, लाइव चल रहा है बेटा एकदम तेरे सामने, देख ले ऐसे कौन चल रहा है, बिल्कुल एकदम ओए ढुचुक ढुचुक ऐसे, है ना। देखो कौन बन रहा है इसके मोशन से, देख पा रहे हो क्या? अरे पक्का सोच ले। चलो देखो, आ जाओ आ जाओ, है ना, बहुत खेला खेली हो गई, अब तेरे को समझाता हूं। इसको देख देख के ना मेरे को चक्कर आने लगा, ऐसे वही वही हो गया, है ना। देख सुन, तो कैसा होता है कॉनिकल पेंडुलम, देखें आप एक बार जरा। तो मैंने बोला कि बेटा मान लो ये अपने पास कोई सीलिंग है, है ना, कहाँ गया बे, हाँ रुक जा, ये है अपने पास कोई तो सीलिंग, इसको मिटा देते हैं एक बार। देखो ये देखो बेटा, ये ना अपने पास क्या थी, कोई इस तरह से एक सीलिंग थी, उस सीलिंग से हमने इस पेंडुलम को ऐसे लटका दिया था, है ना, इस तरह से। देखो मैं बताता हूं, है ना, इस तरह से उसको लटका दिया गया था। और अब हम इसको ले आए हैं साइड में कहीं तो, है ना, देख यहां से कहीं तो अब हम इसे यहां ले आए हैं, और एक एंगल थीटा इस समय यहां से ऐसे बना रहा है इस तरह से, है ना। और एक गोले में ये घूम रहा है, किस तरह के गोले में मैं आपको दिखाता हूं, सुनिए जरा एक बार। अब देखो बेटा, मैंने क्या बोला था, ये वही गोला है ना, देखो यहां पर देखो ये एम मास का एक गोला है इस तरह से, है ना। स्ट्रिंग की जो लेंथ है उसको मैंने एल बोल दिया, क्या बोल दिया, एल बोल दिया। इस समय यहां जो इसकी रफ्तार है वो है v, और वो कैसी है, आउट ऑफ द पेपर है। कैसी है, आउट ऑफ द पेपर, मतलब कि जो v है वो इस तरह से है, ठीक है। उसके बाद वो यहां से ऐसे घूमने लगा, ओके, और घूमते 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 यहां से जो पार्टिकल की जो v हो गई ना यहां पर, वो हो गई है इनटू द पेपर, ओके, वो पीछे चला गया फिर इस तरह से, ठीक है। और घूमते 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 वो इस तरह से आ गया, है ना। ये कहानी है।
बोलो बात समझ आ रही है? अरे पक्का। तो अब आप बहुत ध्यान से देखें तो रस्सी में जो टेंशन रही होगी उसको मैंने बोल दिया टी बोल दिया। क्या बोल दिया? टी। और एक बात जो ध्यान देने वाली जो बात है, उस समय आप यहां देखें तो पार्टिकल जो है वो इस रेडियस के गोले में इस तरह से ऐसे घूम रहा है। बोला सर बात समझ आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। अच्छा सर देखो यहां देखो, और अच्छा लगेगा आपको अभी। देख बेटा, अगर मैं यहां पर अगर इस तरह से एक लाइन खींच दूं, इस तरह से एक मैं एक वर्टिकल लाइन खींच दूं इस तरह से, है ना, ऐसे एक वर्टिकल लाइन खींच दूं, तो आप बहुत ध्यान से आप देखिएगा कि अगर ये एंगल अगर थीटा है ना, तो बेटा जो ये जो एंगल है, ये एंगल, ये भी क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, थीटा। तो बेटा अगर ये टी है तो ये क्या है, टी का कॉस थीटा। ये क्या है, ये है टी का साइन थीटा, है ना। इस तरह से ये जो है ऊपर की तरफ है ना, ऊपर की तरफ ये क्या है, ये है टी का कॉस थीटा, और ये जो अंदर की तरफ है ये है टी का साइन थीटा। बोला सर सही है सर, आपकी बात समझ आई। अच्छा एक जो इसका जो एम है, एमजी, एमजी लग रहा होगा नीचे के तरफ। Do you agree with this और नॉट? हाँ सर, जो एमजी है सर वो लग रहा होगा नीचे के तरफ, एम और साथ में जी। और मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया कि बेटा कोई जो पार्टिकल है जब वो गोले में घूमता है तो उस पर लगता है गोले के सेंटर से बाहर की तरफ, गोले के सेंटर से बाहर की तरफ एक फोर्स लगता है जिसे कहते हैं M V square by R या तो एम ओमेगा स्क्वायर are, जैसे पूछा जाए, है ना। अब मेरी बात सुनो, तो गोले के सेंटर से बाहर की तरफ एक फोर्स लगा जिसे बोला M V square by R. पर आर तो हमें पता ही नहीं है, हमें तो स्ट्रिंग की लंबाई पता है। बहुत ध्यान से देखो, अगर ये एल है ना तो ये है एल का कॉस थीटा, समझ रहे हो क्या? अगर ये एल है, ये एल है तो ये इधर है ना, ध्यान से देखो, अगर ये एल है तो ये है एल का कॉस थीटा और ये है एल का साइन थीटा। बोलो बात समझ आई? अगर ये एल है तो ये है एल का कॉस थीटा, ये है एल का साइन थीटा, तो ये भी कितना है, एल का साइन थीटा। मतलब कि जो आर है that is equal to L sine theta, है ना, ये आर की वैल्यू आ गई, ठीक है। तो यहां अगर मैं पुट कर दूं तो फोर्स कितना है, वो है एम वी स्क्वायर और बाय एल साइन थीटा, यही है ना, एकदम पक्का। अब तो मुझे बोल, क्या गोले में घूमता घूमता के अंदर घुस जाता है? बोला नहीं। क्या बाहर निकल जाता है? बोला नहीं। इसका मतलब कि इधर के तरफ वाले फोर्स is equal to इधर के तरफ वाले फोर्स, तो मैं लिख सकता हूं, क्या लिख सकता हूं कि टी का sine theta is equal to, बोलो M V square by R. R मतलब क्या, एल का साइन थीटा, है ना, एल और साथ में साइन थीटा, और टी का जो कॉस थीटा है वो किसके बराबर है बोलो, टी का कॉस थीटा तो mg के बराबर है। अगर ये दो इक्वेशन आपको लिखनी आती है तो आपको पूरा कॉनिकल पेंडुलम सॉल्व करना आता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
अब आपसे सवाल पूछ लेता, बताओ कितने थीटा पर ये ऐसे घूमे, रफ्तार इतनी हो, एम इतना हो, वे एल इतना हो, तो आप दोनों को डिवाइड कर दोगे, टेन थीटा की वैल्यू आ जाएगी, वहां से थीटा आ जाएगा, है कि नहीं। तेरे को बोले रस्सी में टेंशन बताओ, दोनों इक्वेशनों को आप क्या करो, स्क्वायर करो और जोड़ दो, तो sine square theta plus cos square theta तो वन हो जाएगा, तो भाई साहब टी की वैल्यू आ जाएगी। बोलो कर दोगे कि नहीं कर दोगे, है कि नहीं। तो अब क्या है, अपने से दो तीन वेरिएबल में से कुछ भी देकर के कुछ भी पूछ सकते हैं। आया नहीं है ना, देख लो क्या क्या वेरिएबल है यहाँ पर। यहाँ पर वेरिएबल हो सकता है टी, यहाँ पर वेरिएबल हो सकता है थीटा, यहाँ वेरिएबल हो सकता है वी। अब इन तीनों में से कोई भी एक देकर के बाकी दो आपसे पूछ सकता है। बोलो कर दोगे ना? अरे कर दोगे नहीं कर दोगे? पक्का? तो ये कहानी होती है बस कॉनिकल पेंडुलम की, जिसमें वो ऐसे ऐसे कोन ट्रेस कर रहा होता है, अपने मोशन से क्या ट्रेस कर रहा होता है, कोन ट्रेस कर रहा होता है ना। दिखाया ना अभी क्या ट्रेस कर रहा होता है, ऐसे कौन ट्रेस कर रहा होता है। इस पेंडुलम को क्या कह देते हैं, कॉनिकल पेंडुलम कह देते हैं। देखो आपके सामने डायग्राम भी है और मोशन भी है, दिख रहा है क्या, है ना, डायग्राम भी है और मोशन भी है, इस तरह से होता है। समझ जाओगे नहीं समझ जाओगे? अरे पक्का सोच ले, हंड्रेड परसेंट। चलो जी, है ना, तो ये बात हो गई। बाकी मैं ऐसा समझ रहा हूं कि आपको मैं समझा पाया हूं कॉनिकल पेंडुलम क्या होता है, हंड्रेड परसेंट है ना। चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो बढ़िया सा, उसके बाद फिर मैं चर्चा को और आगे बढ़ाऊंगा, ठीक है, करो। चलो जी, ले लिया स्क्रीनशॉट ले लिया, आगे बढ़ सकते हैं हम लोग? अरे पक्का? चलो आ जाओ, और बढ़िया बात करता हूं। मेरे को लगता है लेक्चर की लंबाई काफी ज्यादा हो जाएगी, है ना, एक लेक्चर इसका और बनाना पड़ेगा, नहीं तो एक लेक्चर में ज्यादा हो जाएगा फिर, है ना। देख सुन, एक सवाल मैं आपको और कराता हूं, आ जाओ यहाँ देखो, है ना। देख क्या सवाल है, तुम लोगों ने कटोरा देखा, कटोरा कैसा होता है? सर कटोरा नहीं पढ़ोगे तो हाथ में आ जाएगा बेटा, है ना। कटोरा, कटोरा समझते हो ना। अब देखो ध्यान से देखो, तो मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि आप मान लीजिए कि आपके पास ना इस तरह से कटोरा है, ठीक है, आपके पास क्या इस तरह से एक कटोरा है, कटोरा है ना। देख बेटा इस तरह से कटोरा है, समझ पा रहे हो क्या, पक्का एकदम, है ना। आप इसे हेमिस्फेरिकल कटोरा मानना, ये हेमिस्फेरिकल जैसे लग तो नहीं रहा है, पर आप फिर भी समझ जाना, ठीक है। और हेमिस्फेरिकल कटोरे की मैंने बोला कि आप मान लीजिए ये है एक्सिस, ठीक है। एक्सिस क्या है मैं बना करके दिखाता हूं, ये है उस हेमिस्फेरिकल कटोरे की एक्सिस, ओके। और हेमिस्फेरिकल जो कटोरा है उस कटोरे की जो रेडियस है वो रेडियस भी आपको दी गई है कि जो रेडियस है वो है आर, ठीक है। रेडियस जो है वो कितनी है, आर है। अब आपको सवाल बोला गया कि भाई साहब उस कटोरे को ना हम लोग को घुमाना है, वो क्या करना है, घुमाना है। और मैंने बोला कि एक हमारे पास क्या है ना बेटा, एक पार्टिकल है। देखो सवाल सुनना पहले ध्यान से, करने की जल्दी नहीं भाई, पहले सवाल सुनेंगे फिर सवाल करेंगे, है ना। क्या है, इस तरह से बोला गया कि एक तो हमारे पास एक पार्टिकल है यहां पर, ठीक है जी। और वो जो पार्टिकल है उस पार्टिकल का जो मास है वो मास है m, और यहां पर वो थीटा एंगल पर मौजूद है। कितने एंगल पर मौजूद है? थीटा एंगल पर मौजूद है, ठीक है। और ये जो गोला, ये जो कटोरा है, कटोरा है फ्रिक्शनलेस कटोरा भाई सब, चिकना कटोरा बिल्कुल एकदम, है ना। तो चिकना कटोरा है, तो चिकने कटोरे के लिए जो म्यू की जो वैल्यू है वो कितनी है? जीरो है, ठीक है, वो कितनी है? जीरो है। तो सवाल आपको बोला जा रहा है कि ओमेगा की वो मिनिमम वैल्यू बताओ, है ना, ओमेगा की वो मिनिमम वैल्यू बताओ, find out omega minimum, find out omega minimum so that so that the mass so that the mass remains in equilibrium, remains in equilibrium. ये सवाल आपको बोला जा रहा है कि मास की, ओमेगा की वो मिनिमम वैल्यू बताओ जिसके लिए क्या रह जाए, इक्विलिब्रियम में रह जाए। चलो करना चाहोगे, एक बार अटेम्प्ट करना चाहोगे? कटोरा है, उस कटोरे को उसी के एक्सिस के अबाउट से ड्यू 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 ऐसे घुमा रहे हैं, ठीक है। और बोला कितनी तेज घुमाए, कम से कम कितनी तेज घुमाए कि जो एम मास का जो डब्बा है ना ये इक्विलिब्रियम में रह जाए। इक्विलिब्रियम मतलब इसके ऊपर नेट फोर्स जीरो करना है। समझ गए क्या? अरे पक्का? चलो मैं तो कहता हूं वीडियो को यहीं पे स्टॉप कर लो एक बार, है ना, यहीं पे। अब जो मैं कर रहा हूं तुम्हारा से कोई लेना देना नहीं, सवाल तुम्हारे सामने ये रहा, ठीक है। चलो वीडियो को यहीं पे स्टॉप कर लो और स्टॉप करके खुद से ट्राई करो, देखें जरा तुम कर भी पाते हो कि नहीं कर पाते। खुद से करना भाई, देखो खुद से एकदम, मम्मी कसम है तुम्हारे ऊपर, खुद से करना है बिल्कुल। चलो ट्राई किया तुमने, पक्का? मैं करा दूं? सवाल बहुत आसान है, अभी मैं कराऊंगा तुम बोलोगे यार सर सवाल तो बहुत आसान था सर, है ना, करा दूं? देख बेटा मेरी बात सुन, आ जाओ। आपको एक बात समझ आनी चाहिए कि अगर ये मतलब ऑब्वियसली वर्टिकल प्लेन में है ना, ऐसे घूम रहा है वो, तो इसका जो एमजी है, एमजी कहां लगेगा? एमजी तो लग रहा होगा नीचे की तरफ। सर इसमें तो सर कोई दिक्कत नहीं है, आपने बिल्कुल सही बोला है ना बेटा। अब मेरी बात सुन, अगर ये थीटा है तो मुझे एक बात बताओ, क्या ये भी नीचे थीटा ही रहा होगा? बोला हाँ सर। सोच अगर ये थीटा है तो ये आ गया mg का कॉस थीटा, है ना, और ये आ गया mg का साइन थीटा। बोल बात समझ आई? बोला हाँ सर बात समझ आई। अब आप बहुत ध्यान से देखें बेटा, तो वाकई में जो mg का जो साइन थीटा है ना, इसी की वजह से ये सरक करके नीचे आ सकता है। बोलो आया? अरे पक्का। परंतु बेटा अब एक ध्यान देने वाली बात यह है, क्या बात है ध्यान देने वाली? ये बात है कि वाकई में ये जो एम मास का जो गोला है ना, जब ये ऐसे घूम रहा होगा, बेसिकली जब ये जो क्या बोलते हैं इसको, कटोरा, जब ये कटोरा ऐसे घूम रहा होगा ना, तो ये जो एम मास का जो डब्बा है, जो बेसिकली जो पार्टिकल है, वो भी ऐसे घूम रहा होगा। कैसे घूम रहा होगा मैं तेरे को बताता हूं, सुन, देख ध्यान से देखना भाई, देखो मजा बहुत आएगा तुमको। देखो कैसे घूम रहा होगा, वो ऐसे किसी सर्कल में घूम रहा होगा, है ना। देख तेरे को समझा पा रहा हूं क्या मैं? देखो डायग्राम सही बनाया मैंने बिल्कुल एकदम, है ना। अब देखो जो एम मास का जो डब्बा है, जब ये घूमेगा, जब ये कटोरा जब घूमेगा, तो ये जो एम मास का जो गोला है, देखिए ऐसे घूम रहा होगा, ऐसे इस गोले के अंदर घूम रहा होगा, है ना। बोलो बात समझ आई सर? बोला हाँ सर, सर आपकी बात तो बिल्कुल सही समझ आई, है ना। तो मैंने आपको क्या सिखाया, मैंने आपको ये सिखाया कि जब कोई पार्टिकल किसी गोले में घूम रहा होता है तो उस पर गोले के सेंटर से बाहर की तरफ एक फोर्स लगता है, है ना। सेंटर से बाहर की तरफ एक फोर्स लगता है, जो कि किसके बराबर होता है, जो कि बराबर होता है M V square by R के, या एम ओमेगा स्क्वायर आर के बराबर होता है। बोल सिखाया? बोला हाँ सर बात तो सही है सर, है ना। अब बेटा मेरी बात सुनना, देख अगर मैं तेरे को ये कह दूं कि जिस गोले में ये घूम रहा है, है ना, जिस गोले में ये घूम रहा है, अगर उस गोले की रेडियस को अगर मैं बोल दूं कि मान लो ये है छोटा आर, क्योंकि ऑब्वियसली ये बड़ा आर तो नहीं हो सकती, है ना भाई, ये वाला गोला जो है नीचे वाला उसके बराबर थोड़ी है, तो छोटा है, है ना। तो मैंने इसको बोल दिया मान लो ये छोटा आर है, कितना है, छोटा आर है, तो इस पर बाहर की तरफ एक फोर्स लग रहा होगा कितना, एम ओमेगा स्क्वायर और साथ में छोटा आर। बोला सही है सर, बात समझ आई। ये छोटा आर तो खैर मैं निकाल दूंगा, कोई खास बात नहीं है। सुनो बेटा, ये जो ब्लू लाइन है ना, ये ब्लू लाइन, इस ब्लू लाइन की जो लंबाई है ये तो है आर, क्यों? क्योंकि ये तो इसकी रेडियस ही है, है ना। अब आप बहुत ध्यान से देखें तो अगर ये आर है ना, तो ये है आर का कॉस थीटा, और ये इतना इतना ये है आर का साइन थीटा। तो जो छोटा आर है, छोटा आर ये किसके बराबर है, आर साइन थीटा के बराबर है। ये जो छोटा आर है, ये जो छोटा आर है, ये बड़े आर का साइन थीटा है। बोलो छोटा आर बड़े आर का साइन थीटा है। तो ये बेसिकली कितना है, एम ओमेगा स्क्वायर और बड़े आर का साइन थीटा। बोलो सही है क्या? अब मेरी बात सुन बेटा, अगर ये थीटा है तो ये बचा हुआ एंगल ये कितना हुआ, ये हुआ 90 माइनस थीटा। बोलो समझ आया? अरे पक्का। अब आप बहुत ध्यान से देखें तो बेटा ये है एम ओमेगा स्क्वायर छोटा आर, तो ये एम ओमेगा स्क्वायर छोटा आर का साइन थीटा है ना, ये एम ओमेगा स्क्वायर आर का साइन थीटा। देख ध्यान से देख, तो ये कितना आया, एम ओमेगा स्क्वायर और बड़ा आर साइन थीटा, ये तो पहले से ही है, ये तो पहले से ही है, और उसका भी साइन थीटा, तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा। बोल बात समझ आ गई? और ये क्या है, ये इस फोर्स का कॉस थीटा वाला कंपोनेंट है, तो ये आ जाएगा M omega square R का साइन थीटा और उसका भी कॉस थीटा। बोलो आया कि नहीं आया, है ना? M omega square R sine theta का ऊपर कॉस थीटा, क्योंकि अगर ये 90 माइनस थीटा ना बेटा तो ये एंगल कितना बन जाएगा, थीटा बन जाएगा। समझ आ गई? अब मेरी बात सुन, ये जो एम मास का जो पार्टिकल जो मैंने यहां बनाया था, ये जो पार्टिकल मैंने यहां बनाया था, आप बहुत ध्यान से देखें तो इस पर एक फोर्स तो है नीचे की तरफ, है ना, जो कि कितना है एम जी साइन थीटा, और एक फोर्स है यहां ऊपर की तरफ जो कि किसके बराबर है, m omega square R sine theta cos theta के बराबर है। अब अगर ये दोनों फोर्स अगर आपस में बैलेंस हो जाएं तो ना तो ये ऊपर जाएगा और ना ये नीचे जाएगा। अगर दोनों फोर्स अगर बराबर हो गए तो ना तो ऊपर जाएगा ना नीचे जाएगा, इक्विलिब्रियम में आ जाएगा। और वही तो रखना है, तो रख दो, कर दो काम, है ना। देखो आ जाओ, तो इक्विलिब्रियम में लाते हैं इसको। मैं इसको हल्का सा इधर सरका रहा हूं, ठीक है, मेरे मैं ऐसी आशा कर रहा हूं आपको समझ आ गया इतना, है ना। देखो ध्यान से देखो, तो ये कितना आ गया, आ जाओ, देख फॉर इक्विलिब्रियम, देखो इक्विलिब्रियम की बात कर रहा हूं मैं, इक्विलिब्रियम की अगर मैं बात करूंगा तो mg का जो साइन थीटा है उसे किसके बराबर होना पड़ेगा, m omega square R sine theta cos theta के बराबर होना पड़ेगा। बोलो कहानी समझ आई? अरे पक्का, आप बहुत ध्यान से देखो तो m ने m को मार दिया, अरे m ने m को मार दिया, और ध्यान से देखो तो साइन थीटा ने भी साइन थीटा को मार दिया। तो बेटा क्या हमने देखा कि ओमेगा स्क्वायर आर और साथ में cos theta is equal to कितना आ रखा है, जी आ रखा है। कितना आ रखा है, जी आ रखा है। तो ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू कितनी मिल गई, ये मिल गई g by R cos theta. तो बेटा ओमेगा की वो वैल्यू जिसके लिए हमने इक्विलिब्रियम अटेन किया, जिसके लिए हमने कंडीशन निकाली, ओमेगा की वो वैल्यू कितनी है, under the root g by R cos theta, g by R cos theta. और वही वैल्यू क्या हो जाएगी, इसी वैल्यू को हम लोग बोल देंगे ओमेगा मिनिमम। क्या बोल देंगे इसे, ओमेगा मिनिमम बोल देंगे। ये वो वैल्यू है जिसके लिए हमने क्या अटेन किया है, जिसके लिए हमने इक्विलिब्रियम अटेन किया है। चलो क्या मैं समझू तुम्हें बात समझ आई? अरे पक्का कैलकुलेशन देख लेना, मैंने कुछ गड़बड़ नहीं करी हो, बाकी सब कुछ एकदम सही है, परफेक्ट है बिल्कुल एकदम, है ना। Omega minimum is equal to under the root g by R cos theta. समझ गए तुम पक्का एकदम? बाकी मैं ये सोच रहा हूं कि यार ये वाला जो लेक्चर है ना थोड़ा सा ज्यादा लंबा हो जाएगा फिर, है कि नहीं, थोड़ा सा ज्यादा लंबा हो जाएगा। तो इसलिए मैं क्या कर रहा हूं ना, मैं इस वाली वीडियो को तो यहीं पे समाप्त कर ले रहा हूं। उसके बाद हम क्या करेंगे ना, हम एक लेक्चर और बना लेंगे इसको लेकर के, ताकि आपको दिक्कत नहीं लगे, आपको ये ना लगे कि यार एक ही लेक्चर में यार बहुत ज्यादा हो गया, है कि नहीं। चलो तो मैं तो कहता हूं आप बढ़िया सा पहले इसका स्क्रीनशॉट लो, अच्छा सा स्क्रीनशॉट लो, ले लिया तुमने। उसके बाद मैं क्या है एक लेक्चर और बना लेता हूं आप लोगों के लिए, ठीक है। तो इस वाले लेक्चर को मैं यहीं पर समाप्त कर रहा हूं। बाकी मैं ऐसी आशा कर रहा हूं कि अपने को इतना जो पढ़ाया वो समझ आ गया। इसमें मैंने सारे के सारे जो बेसिक्स है centrifugal force के वो कवर कर दिए, कुछ एक आधे बढ़िया बढ़िया सवाल आपको दिखा दिए, और बाकी के जो और अच्छे सवाल हैं अगली वीडियो में उससे और ज्यादा अच्छे सवाल होंगे। तो जो ज्यादा अच्छे सवाल है वो मैं करा दूंगा फिर आपको अगली वीडियो में। बोलो बात समझ आ गई है? अरे पक्का, अगर पढ़ाया हुआ समझ आ जाए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वो बेल आइकन प्रेस कर लेना भाई साहब। वो जो सब्सक्राइब का जो बटन है ना उसके ऊपर भाई साहब एक जूता फेंक के मारो, खूब साला वो दब जाना चाहिए बस बटन, मुझे नहीं पता जूता मारो चप्पल मारो कुछ भी फेंक के मारो, बस वो सब्सक्राइब हो जाना चाहिए, ठीक है। वीडियो को लाइक जरूर करना, नीचे कमेंट करके मुझे बताना तुम्हें समझ आया कि नहीं आया, ठीक है। चलो फिर आप लोग मिलते हैं किसी अलग वीडियो में। बाय बाय, टाटा।